भाई डॉक्टर सोमी जी को धन्यवाद देता हूँ कि दिन जिन्होंने मुझे मौका दिया और ये बहुत बड़ी एक मॉरल रिस्पॉन्सिबिलिटी वो निभा रहे हैं और अभी तक उन्होंने मोर देन नब्बे से अधिक उन्होंने व्याख्यान कराया और आज उन्होंने मुझे अवसर दिया, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद, साधुवाद। आज मेरे जो व्याख्यान का विषय है, टॉपिक है, वो है वेदांत दर्शन एंड Educational Implication. दर्शन क्या है, अभी तक मैं देखा काफ़ी, तो मैं पर्सनली अपने तरफ से और Nagaland University की तरफ से मैं धन्यवाद देना चाहता हूँ इस ग्रुप को कि जिन्होंने मैं अवसर दिया। आज मैं जो अध्ययन करने जा रहा हूँ, जो मेरी व्याख्या का टॉपिक है, वो है वेदांत दर्शन और इस उसकी शैक्षिक उपयोगिता। इसके पहले काफ़ी व्याख्यान हुए दर्शन पर, मैं सुना भी और काफ़ी हमारे दोस्त, हमारे काफ़ी विद्वानों ने दिया और बहुत उपयोगी रहा। हालांकि वेदांत वेदांत दर्शन और उसकी शैक्षिक उपयोगिता को एक घंटे में समाप्त करना मुश्किल है, लेकिन मैं कोशिश करूंगा कि जितना हो सके जो हमारे बीएड बच्चों के लिए, एमएड बच्चों के लिए ज़्यादा यूजफुल हो। वेदांत दर्शन को शुरू करने से पहले मैं बताना चाहूँगा कि दर्शन मुख्य रूप से दो भागों में बांटा गया है, वह है आस्तिक और नास्तिक। जैसा कि सब लोग जानते हैं, जो आस्तिक दर्शन और आस, नास्तिक दर्शन का जो आधार वो है वेद। जो वेदों में विश्वास करता है वो आस्तिक, जो वेदों में विश्वास नहीं कर, नहीं करता है वो नास्तिक। इसी परंपरा के द्वारा खस दर्शन या छह दर्शन हैं जो आस्तिक हैं और तीन दर्शन हैं जो नास्तिक हैं, जिसमें चार्वाक, जैन, बौद्ध ये नास्तिक दर्शन हैं क्योंकि वो वेदों में विश्वास नहीं करते। वहीं दूसरी तरफ हम देखते हैं कि आस्तिक दर्शन जो वेदों में विश्वास करते हैं उसमें आपके छह दर्शन हैं, सांख्य, योग, न्याय, वैशेषिक, मीमांसा और वेदांत।
ये मेरे अनुसार अगर देखा जाए तो ये छह दर्शन में वेदांत दर्शन सबसे महत्वपूर्ण दर्शन है। और ये इतना महत्वपूर्ण दर्शन है कि इसके बारे में राधा कृष्ण ने कहा है कि वेदांत वेदांत दर्शन ऐसा दर्शन है जिसके परे कोई दर्शन हुआ न होगा। उनका स्टेटमेंट है the final phase of human thought it's called Vedanta Darshan. तो वेदांत दर्शन क्या है, इसका कौन प्रवर्तक है, कौन समर्थक है, ये जानने से पहले वेदांत दर्शन का उद्भव कैसे हुआ, इसका इतिहास क्या है, थोड़ा सा हम इस पर प्रकाश डालेंगे। जैसा कि हम जानते हैं कि वेदांत दर्शन का एक एक छोटी सी कहानी से मैं स्टार्ट कर रहा हूं। दयानंद जी एक बार वो गए वृंदावन, और वृंदावन में एक महात्मा थे बीजानंद, उनके घर पर गए और जैसे ही उन्हें नॉक किया तो अंदर से किसी ने आवाज़ दिया, कौन? तो दयानंद ने कहा कि सर कौन, इसी का तो आंसर खोजने के लिए मैं आपके पास आया हूं। तो अंदर जो महात्मा जी थे कहे कि आओ, वास्तव में तुम मेरे अच्छे शिष्य हो। तो जो वेदांत दर्शन में क्या है कि ये कौन, हु एम आई के बारे में हम अध्ययन करते हैं और करेंगे। सबसे बड़ी विडंबना यह है कि वेदांत दर्शन के प्रतिपादक कौन है, इसके प्रथम क्या कौन प्रवर्तक थे, ये सारी बातें जानने से पहले ये हम बताना चाहेंगे कि वेदांत दर्शन वास्तव में इसका उद्भव क्यों हुआ। तो वेदांत दर्शन के उद्भव के दो कारण है या इसका दो प्रभाव है। एक तो वेदांत दर्शन के जो प्रवर्तक माने जाते हैं या माना जा गया है, जैसा आपको मालूम है शंकराचार्य हैं। हालांकि वेदांत दर्शन में बादरायण ने, जो बादरायण का नाम था व्यास, व्यास, उन्होंने ब्रह्मसूत्र लिखा और ब्रह्मसूत्र के ब्रह्मसूत्र पर जो जो भाष्य लिखे इसमें शंकराचार्य का नाम है, रामानुजाचार्य का नाम है, मध्वाचार्य का नाम है, निम्बार्काचार्य का नाम है। ये सारी बातें हम डिस्कस करेंगे। लेकिन आज ये जानना चाहेंगे कि वेदांत दर्शन का उद्भव क्यों हुआ और ये किस प्रकार महत्वपूर्ण है। जैसा कि हम जानते हैं कि चार वेद हैं। चार वेद में आपका ऋग्वेद है, यजुर्वेद है, सामवेद है, अथर्ववेद है। और चारों वेदों में 90% जो बातें होती हैं वो कहीं न कहीं धर्म और नीति पर आधारित है। और हर वेद के अंत में 10% जो बातें होती हैं वो कहीं न कहीं हमारे जीवन से संबंधित हैं।
और जो जीवन से संबंधित हैं, यही जीवन से संबंधित बातों को यह प्रश्न करता है कि क्या है लाइफ, क्या है जीवन, क्या है जीवन को कैसे जिया जाए। तो कहने का मतलब कि वेदों को दो भाग में बात बांटते हैं, पूर्व वेद और उत्तर उत्तर वेद। तो पूर्व वेद में जो 90 परसेंट बातें हैं वो हमारे धर्म, नीति, उपासना पर आधारित है, और जो 10 परसेंट बातें हैं जो लास्ट में वो बातें हैं वो हमारे फिलॉसफी और दर्शन के बारे में बताता है। इसीलिए वेदांत दर्शन को हम उपनिषद दर्शन भी कहते हैं। तो ये अब इसका प्रतिपादक कौन था? तो सर प्रतिपादक तो कई हैं, लेकिन शंकराचार्य का नाम आता है क्योंकि शंकराचार्य ने का ही एक दर्शन, उसका नाम है अद्वैतवाद। तो जब वेदांत दर्शन के हम Educational Implication का अध्ययन करेंगे तो हम कोशिश करेंगे, क्योंकि अगर सबका हम अध्ययन करेंगे तो बहुत टाइम लगेगा, लेकिन वेदांत और रामानुज, शंकराचार्य और रामानुज को दोनों को साथ लेके चलेंगे। तो अद्वैत वेदांत दर्शन में शंकराचार्य का कैसे उद्भव हुआ, इसकी एक छोटी सी कहानी है जिसको मैं बताना चाह रहा हूँ। जैसा कि आप जानते हैं कि शंकराचार्य पर दो लोगों का प्रभाव था। एक उनका प्रभाव था उनका उनकी माँ का। जब वो संन्यास लेने गए तो माँ ने कहा कि भाई अगर तुम संन्यास लेना चाहते हो या ज्ञान प्राप्त करना चाहते हो, तुमको ज्ञान प्राप्त करने के गुरु चाहिए। तो आप ऐसा करो कि एक गुरु हैं जिनका नाम था गौड़पाद आचार्य, उनके पास जाओ, वे तुम्हें शिक्षा देंगे। जब ये गौड़पाद के पास गए, आचार्य के पास गए, वो कहे कि देखो भाई ऐसा है कि मैं तो शिक्षा नहीं दे पाऊंगा, हमारा एक शिष्य है गोविंदाचार्य, उनके पास जाओ। फिर शंकराचार्य वहां से गोविंदाचार्य के पास गए। गोविंदाचार्य कहे कि भाई, गोविंदाचार्य की जब वहां गए तो बोले देखो भाई ऐसा है। अच्छा, उस समय क्या था, बौद्ध बौद्ध धर्म का प्रचार चल रहा था, और बौद्ध धर्म से प्रचार का मतलब बौद्ध धर्म समझिए कि चरम सीमा पर था, और उस समय वैदिक धर्म की स्थापना करना एक मामूली बात नहीं थी। लेकिन शंकराचार्य चाहते थे कि वैदिक धर्म की स्थापना हो, वेदों के बारे में अध्ययन हो, और वेदों की जो मूल मीमांसा है, खास तौर से जो उनका अंतिम दार्शनिक बातों की हम विवेचना करें। तो गोविंदाचार्य ने कहा कि देखो भाई तुम जाओ, एक बौद्ध दर, दर्शन को मानने वाले कुमारिल भट्ट जी हैं, उनके पास जाओ, वो आपको अच्छे शिक्षा देंगे। फिर शंकराचार्य वहाँ के बाद उस, उसके बाद कुमारी भट्ट के पास गए। कुमारी भट्ट आप जानते हैं कि मीमांसा के काफ़ी जब कुमारी भट्ट गए तो वो कुमारी भट्ट भी कहे कि भाई देखो, हम तो अपना देह या हम अपने आप को, क्योंकि हम जो मेरे गुरु थे उसी गुरु गुरु की आलोचना कर रहे हैं, क्योंकि कुमारी भट्ट जी बौद्ध दर्शन के गुरुओं के, के द्वारा काफ़ी उन्होंने क्वेश्चन किया और उन्हीं की आलोचना कर रहे थे, इसलिए कहेंगे नहीं मैं अपने, क्योंकि गुरु की आलोचना करना ये हमारा धर्म नहीं है और वैदिक धर्म की स्थापना हम नहीं कर सकते, इसलिए एक मेरा शिष्य है बहुत अच्छा है, वो है मंडन मिश्र, तो आप ऐसा करो मंडन मिश्र के पास जाओ। लेकिन मंडन मिश्र जी के पास जाने, क्योंकि उसमें बौद्ध धर्म का प्रचार चल रहा था, तो उसमें क्या था कि उस समय जो लैंग्वेज था वो था पाली, पाली भाषा। तो कहने तब कैसे पहचानो कि मंडन मिश्र का घर कौन, मंडन मिश्र का घर कौन सा है, वह कहाँ रहते हैं। तो उन्होंने बड़ा एक अच्छे से उदाहरण दिया कि देखो आप जाना उस गांव में और देखना कि वहाँ काफ़ी महिलाएं हैं, तो जो महिलाएं, कोई महिलाएं अगर संस्कृत में बोलती है तो समझ जाओ कि वो, वो महिला कहीं ना कहीं मंडन मिश्र के घर से हुई है। तो वो गए तो गांव के, गांव पे कुएं पे देखे कि कई महिलाएं पानी भर रही हैं या बातें कर रही हैं, उसमें एक संस्कृत बोल रही है जो संस्कृत भाषा का प्रयोग कर रही थी। तो उससे पूछे, बोले एक काम करो आप यहाँ से चले जाओ, आप जाके देखो कि जिस गांव के दरवाजे पर एक तोता और मैना बैठा है और दोनों संवाद कर रहे हो, तोता जो स्वतः प्रमाणवाद की बात करता हो, कर रहा हो, और मैना परतः प्रमाण, स्वतः प्रमाणवाद न्यायिक का है और परतः प्रमाणवाद जो है वो है मीमांसा का है। तो दोनों विवाद कर रहे हो तो ये समझ जाइए कि यही घर मंडन मिश्र जी का है। तो उसके बाद वो वहाँ गए तो देखिए दो तोते आपस में संवाद कर रहे हैं, कोई कह रहा है कि नहीं प्रमाणवाद स्वतः होता है, प्रमाणवाद परतः होता है। तो वो समझ गए कि यही यही घर है जो हमारे गुरुजी का है, ये मंडन मिश्र जी का है, यही मुझे ज्ञान प्राप्त हो पाएगी। तो शंकराचार्य जी उस घर में गए और जाने के बाद जब अंदर गए तो देखिए मंडन मिश्र के साथ साथ उनकी जो पत्नी थी वो काफ़ी विद्वान थी या विदुषी थी। तो वहाँ उन्होंने ज्ञान प्राप्त किया और ज्ञान प्राप्त करके कई क्वेश्चन उन्होंने पूछा। इस क्वेश्चन पूछने के बाद फिर उसके बाद कहा कि भाई अब मुझे बताना है कि आखिर सत्य क्या है। ये कहानी है शंकराचार्य का, और आज शंकरा उसी उस, वहीं से शंकराचार्य उस वहीं से शंकराचार्य की यात्रा स्टार्ट हुई। और मंडन मिश्र ने कहा कि देखो भाई, ये वेद व्यास बादरायण द्वारा रचित ब्रह्मसूत्र है, इस ब्रह्मसूत्र पर भाष्य लिखो। और यही कारण है कि सरो यही कारण है कि शंकराचार्य जी ने उस ब्रह्मसूत्र पर काफी भाष्य लिखा और वही भाष्य इसका नाम है ब्रह्मसूत्र भाष्य। तो शंकराचार्य का प्रभु प्रमुख ग्रंथ है। और ये अब जान जाइए कि पहले वही विद्वान वही आचार्य की डिग्री प्राप्त करता था जो ब्रह्मसूत्र पर भाष्य लिखता था या जो अधिकारी हो तो होता था। तो ये कहानी, ये बातें बताएंगे। अब जो प्रश्न उठता है कि वेदांत क्या है, वेदांत दर्शन का मतलब क्या है, तो वेदांत दर्शन के दो मतलब है। पहला, इसको बोलते हैं एंड ऑफ द वेदा या वेद का अंत भाग, जो वेद वेद का अंतिम भाग है वही वेदांत है। जैसा कि हमने बताया तभी कि राधा कृष्ण ने कहा था कि ये वर्ल्ड में, इंडिया में नहीं, पूरे विश्व में सबसे सर्वोत्तम दर्शन है, क्योंकि इसके आगे कोई दर्शन न है न होगा। क्योंकि ये जैसे हम वेदांत दर्शन की बात करते हैं तो सारे दर्शनों का निचोड़ है। इसलिए वेदांत दर्शन में बादरायण ने जो ब्रह्मसूत्र लिखा उसमें सारे दर्शनों के या सारों सारों वेदों का निचोड़ लिखा है। तो इसीलिए कहा गया है कि ये वेदों का अंत है, इसके बाद कोई भी दर्शन का उद्भव नहीं होगा। तो इसलिए कहते वेदांत। दूसरा अर्थ है कि इसको बोलते हैं वेद मतलब विदमित ज्ञान। तो इसलिए ज्ञान की जहां प्रकाष्ठा हो, ज्ञान की जहां चरम सीमा हो, वो वेदांत है। तो वेदांत के दो अर्थ हैं, एक तो वेदों का अंत, दूसरा ज्ञान की प्रकाष्ठा। तो इस दृष्टि से ये कहलाएगा, ये कहलाता है वेदांत दर्शन। वेदांत दर्शन के प्रतिपादक, जैसा कि शंकराचार्य के, में, के बारे में बता चुके हैं कि शंकराचार्य ने, इन्होंने कहा, शंकराचार्य ने, कि जो सत्य है, अल्टीमेट ट्रूथ है, वो केवल ब्रह्मा है। ब्रह्म ब्रह्मा है, ब्रह्मा ही निमित्त उपादान कारण और निमित्त कारण दोनों है। तो ये बातें हम तत्व मीमांसा में अध्ययन करेंगे। तो ये इसके प्रवर्तक पहले हैं आपके शंकराचार्य, दूसरा आपके रामानुजाचार्य। रामानुजाचार्य ने कहा कि ब्रह्म तो है लेकिन वो ईश्वर है, उसके दो विशेषण है, वो एक है चित अचित। इस प्रकार चित अचित विशिष्ट गुण वाले वो कलाएं कलाएं विशिष्टाद्वैत। मध्वाचार्य जो है वो द्वैतवाद को मानते हैं, करें नहीं तत्व दो है। वल्लभाचार्य तो शुद्धाद्वैत। यह वेदांत दर्शन के प्रतिपादक थे, लेकिन इसमें प्रमुख रूप से दो काफी चर्चा में, शंकराचार्य और रामानुजाचार्य। अब जो ये प्रश्न ये उठता है कि वेदांत दर्शन के अर्थ जानने के बाद वेदांत दर्शन का क्या है और इसका Educational Implication का बता, बताने के लिए हमको दो बातों पर ध्यान रखना। एक तो वेदांत दर्शन के मूल सिद्धांत है, उसके बारे में बताएंगे, और दूसरी बात वेदांत दर्शन और शिक्षा में उसका क्या योगदान है इसके बारे में बताएंगे। तो पहले हम वेदांत दर्शन के मूल सिद्धांत क्या है ये जानने के लिए वेदांत दर्शन के हम जो दर्शन की शाखाएं हैं, जैसा कि आप जानते हैं, तत्व मीमांसा, ज्ञान मीमांसा, मूल मीमांसा। हालांकि हमें, हम ये कोशिश कर, कर रहे हैं कि जो वेदांत दर्शन में जो मूल तत्व है, कम से कम, क्योंकि जो ब्रह्मसूत्र में काफ़ी तत्वों के बारे में वर्णन किया गया है, जिसमें ब्रह्मा क्या है, आत्मा क्या है, जीव क्या है, ईश्वर क्या है, माया क्या है, अविद्या क्या है, तो इस सारी बातों का, बातें का, बातों का हम अध्ययन करेंगे। लेकिन इसी सारे, अ, इंफॉर्मेशन को हमने तीन भागों में बांट दिया, जो कि कभी कभी क्वेश्चन पूछता है, तो तत्वमीमांसा, ज्ञान मीमांसा, मूल्य मीमांसा। और तत्वमीमांसा सबको मालूम है, ये कहलाता है थ्योरी ऑफ रियलिटी, या वह दर्शन की वह जो शाखा जो तत्व संबंधित समस्याओं का विवेचन की-, किया जाता है, वो तत्वमीमांसा होता है। जैसे कि आप जगत क्या है, इसका अल्टीमेट रियलिटी क्या है, तत्व है तो एक है, दो है, उसका अस्तित्व क्या है, ये सारी बातें। तो वेदांत दर्शन में के अनुसार तत्व मीमांसा में उन्होंने कहा कि तत्व एक है और वो तत्व है ब्रह्मा। अब ये देखिए, वेदांत दर्शन को समझना और, अ, उसके बारे में बताना, उन, उनके अनुसार जो जगत है, ये पूरे जगत का जो कारण है वो ब्रह्मा है। और वेदांत दर्शन में शंकराचार्य ही हैं जो कहते हैं कि जो ब्रह्मा है वो जगत का कर्ता और उपादान कारण, कर्ता मतलब इफिशियंट कॉज और उपादान कारण मतलब मटेरियल कॉज, दोनों है। अब समझ मीन्स इसलिए वो ब्रह्मा के अलावा किसी भी तत्व की सत्ता नहीं मानते। अब प्रश्न उठता है ईश्वर क्या है, जीव क्या है। वो बोले कि जो ईश्वर है, जीव है, ये सब क्या है, ये सब, इसलिए उन्होंने पूरे जगत को तीन भाग में बांटा, एक प्रतिभासिक जगत, एक व्यवहारिक जगत, एक पारमार्थिक जगत। और ये बात तो सत्य है कि वेदांत दर्शन कि जब हम इस सारे जगत के स्वरूप का अध्ययन हम करेंगे तो ये हम जान, जैसे आज हम जो आप बातें कर रहे हैं ये वास्तव में सत्य नहीं है। आज हम फेसबुक से मैं लेक्चर दे रहा हूं, ये मेरा सत्य नहीं है, मेरा सत्य कुछ और है, क्योंकि ये व्यवहारिक जगत है। तो प्रतिभासिक जगत जो होता है वो क्षणिक होता है, और क्षणिक का मतलब क्या होता है कि वो ज्ञान के द्वारा उसका समाधान हो जाता है। जैसे अगर हम अंधेरे में जा रहे हैं और रस्सी को देखकर सर्प का भ्रम होना, सीप में मोती का भ्रम होना, ये क्या है? ये प्रतिभासी का उदाहरण है। और इसको समझने के लिए एक मैं बहुत और एक छोटी सी स्टोरी बता रहा हूँ कि एक राजा थे और राजा बहुत सर्वज्ञ मतलब सर्वगुण संपन्न थे। उसके बाद और उनके दरबार में काफ़ी विद्वान थे, कुछ वेदांती भी थे, कुछ आर सब कुछ मतलब हर धर्म को मानने वाले थे, लेकिन वेदांत के दर्शन के मानने वाले थे। राजा एक बार उन्होंने स्वप्न देखा और स्वप्न देखा कि मेरा, मैं, कोई सेना हमें पराजित कर कर दिया और मैं जंगल में भाग रहा हूँ। जंगल में भागने के बाद मैं कहीं छिप, जंगल में छिपा हूँ, उसके बाद मैं, मुझे नदी पार जाना है और जब नदी के पास पास गए तो नाव लुप्त हो गई और फिर उसके बाद चिल्लाए बचाओ बचाओ, क्योंकि वो पानी में डूब रहे थे। जैसे बोले बचाओ बचाओ, सारे जितने आपके नौकर थे दौड़ गए, महाराज क्या हुआ? तो उन्होंने कहा कि मैंने ये स्वप्न देखा। फिर उन्होंने तुरंत अपने दरबारियों को बुलाया। अब बुलाने के बाद ये बोला कि भाई देखिए ये क्या है, मैं तो स्वप्न में ये देखा, क्या सत्य है? तो उसमें एक वेदांत के बहुत समर्थक विद्वान थे, उन्होंने कहा कि सर जो आपने स्वप्न देखा वो भी सत्य नहीं है, आज जो आपका राजपाट है ये भी सत्य नहीं है। जो स्वप्न देखा वह वह प्रतिभासिक था, वो भ्रम था। सत्य क्या है? वो सत्य है वो आपकी आत्मा। आप बताइए, जब स्वप्न देखे थे तो क्या शरीर आपके नदी के पास, क्योंकि उसमें तो आपका शरीर लेटा हुआ था, आप सोए हुए थे, तो उस समय तो क्या हुआ, शरीर आपके पास था, तो आत्मा था, तो आत्मा ही सत्य है। तो तब उन्होंने कहा कि देखिए, लेकिन जो आप देख रहे हैं राजपाट नौकर चाकर, ये तो सर व्यवहारिक ये कह सकते हैं कि सत्य है ये, क्योंकि जो सत्य होता है वो त्रिकाल बाधित होता है, वो तीनों युगों में सत्य होता है, वो है ब्रह्मा। और जो व्यवहारिक जगत है, जो आप देख रहे हैं सांसारिक जगत है, जो मोह माया है, ये तो व्यवहारिक जगत है। जैसे ही आपको ज्ञान होगा, उसी जैसे ज्ञान होगा आपकी अविद्या हट जाएगी, माया हट जाएगी, ब्रह्म का स्वरूप प्राप्त होगा, यही आपका मोक्ष है। तो कहे कि जो आपने स्वप्न देखा वह भी असत्य है और जो आपका राजपाट है ये भी असत्य है। सत्य क्या है? आप, आप, आपकी चेतना, आपका, आपका, आप ज्ञाता, आपकी आत्मा, आपका ब्रह्म। अब उसके बाद बोले तब बस तब यह कि आप जानिए कि मैं क्या हूं, आपका अस्तित्व क्या है। और यही वेदांत, वेदांत दर्शन का मूल उद्देश्य है, ये बताना कि ब्रह्मा क्या है, आत्मा क्या है, आपका अस्तित्व क्या है। तो शंकराचार्य के ने तत्व मीमांसा में वो ब्रह्म को तत्व माने से बताया, और उसके बाद वो, वो माया को मानते हैं। जो माया है, देखिए ध्यान दीजिए, माया है वो ब्रह्म की बीज शक्ति है, पोटेंशियल पावर है। माया लोग कुछ लोग कहते हैं माया असत्य है ना, माया असत्य कभी नहीं हो सकती, न माया असत्य है न सत्य है। ये क्या है? अनिर्वचनीय। अनिर्वचनीय मीन्स इनडिस्क्राइबल, इसको हम डिस्क्राइब नहीं कर सकते, क्योंकि जो असत क्या होता है, जैसे ख पुष्प, बंध्या पुत्र, यह असत है, तो माया ऐसा नहीं है। तो माया ब्रह्म का, ब्रह्म की शक्ति है, तो माया भी तत्वमीमांसा करता करता है। फिर आता है कि ईश्वर क्या है, जीव क्या है। आखिर तब शंकराचार्य कहते हैं कि ब्रह्म ही एकमात्र सत्ता है। माया द्वारा जब माया का जब आवरण ब्रह्म पड़ता है तो ब्रह्म का स्वरूप चेंज हो जाता है और ब्रह्म सगुण ब्रह्म के रूप में होता है, ये कला, ये कहलाता है, और वही सृष्टि का, सृष्टि का निर्माण, निर्माण करता है। मीन्स जिस प्रकार, ध्यान दीजिए यहाँ, जिस प्रकार कोई मकड़ी, जब मकड़ी अपना जाल बनाती है तो कहीं से सामग्री लाती नहीं है, वो अपने अंदर से बनाती है। तो इसी, इसी प्रकार ये शंकराचार्य का हम उदाहरण देते हैं कि ब्रह्मा भी सृष्टिकर्ता भी है और अपना मटेरियल कॉज भी वही है। तो ये नेक्स्ट जो क्वेश्चन है ये तत्व मीमांसा। फिर वो कहते हैं कि जगत क्या है, जगत क्या है, असत्य है, जगत परिवर्तनशील है। इस प्रकार तत्व मीमांसा में दो, एक तत्व जो है परिवर्तनशील है, आज कुछ है, कल कुछ होगा, परसों कुछ और होगा, और एक तत्व जो है यूनिवर्सल ट्रूथ है। तो जितने भी तत्व परिवर्तन, परिवर्तनशील है वो असत्य है, और जितने, जितने भी तत्व, जितने तत्व मीन्स एक ही तत्व को मानता है, ब्रह्मा ही आप कह सकते हैं कि एकमात्र वो तत्व है, वह अनंत ज्ञान है, निर्गुण है, निर्विशेष है, उसका गुण कोई गुण नहीं है। अब जो प्रश्न उठता है कि आखिर सृष्टि, सृष्टि का निर्माण कैसे होता है? जब ब्रह्म एक ही तत्व है तो इस जगत का निर्माण किस प्रकार करता है, यह सृष्टि कैसे होती है? तो इसका बड़ा अच्छा उदाहरण, बड़ा अच्छा उदाहरण देते हैं वेदांत, वेदांतियों की जिस प्रकार सूर्य एक है, लेकिन जब हम कोई लोटा में दस लोटे में हम वाटर रखें या थाली में, तो सूर्य के प्रतिबिंब दस दिखाई देगा। इसका मतलब ये नहीं कि सूर्य के कई रूप हैं। उसी प्रकार ब्रह्म एक है, लेकिन उसका प्रतिबिंब प्रत्येक शरीर में डिफरेंट डिफरेंट है। तो इसलिए हम कहते हैं कि ब्रह्म एक होते हुए भी अनेक है, और ब्रह्म अनेक है, ये इसका जो मेन कारण है वो है माया। तो माया, ब्रह्म और जो ईश्वर है, माया उपहित, माया के द्वारा आच्छादित ब्रह्म ही ईश्वर है। रामानुजाचार्य कहते हैं नहीं, ऐसा नहीं है। रामानुजाचार्य कहते हैं कि ब्रह्म ईश्वर को उन्होंने एक ही रूप में किया। उन्होंने कहा कि नहीं, जो ब्रह्मा है उसके वो तीन तत्व को मानते हैं। चेतन जो है वो आत्मा है, अचेतन जो है जड़ है और ब्रह्मा। तो जो चेतन और चेतन है वो ब्रह्मा ईश्वर के गुण है, इसीलिए उनका सिद्धांत विशिष्टाद्वैत कहलाता है, जैसा कि मैं बताया था। और शंकराचार्य व्यवहारिक जगत को असत्य मानते हैं, जबकि रामानुजाचार्य व्यवहारिक जगत को असत्य नहीं मानते हैं, सत्य मानते हैं। वो दोनों जगत को सत्य मानते हैं। तो ये अब आज ये नेक्स्ट की अविद्या क्या है। अब देखिए, अविद्या की जहां तक बात है, बहुत लोग ये कहते हैं कि जो अविद्या है और माया है दोनों एक है। मैं बताना चाहूँगा कि माया माया जो है तीनों गुणों से संपन्न है, यह ध्यान दीजिएगा। तीन गुण आप जानते होंगे, जैसा, जैसा कि सांख्य दर्शन में है, तीन गुण, सतगुण, तमगुण, रजगुण, तीनों गुणों से युक्त माया है और यही ब्रह्म ब्रह्मा की पावर्स है, यह ब्रह्मा की उत्पादन शक्ति है। लेकिन ये जो माया है, जो त्रिगुणमयी है, तीनों गुणों से युक्त है, यह सत्य नहीं है, जबकि सांख्य दर्शन का त्रिगुणात्मक सत्य है। ये अंतर है। अब माया विद्या को दोनों को एक मानना, ये समझ जाइए कि भ्रम है। और इसीलिए माया की कुछ विशेषताएं हैं, जैसा कि आप जानते होंगे, मैं बताया था कि मा, माया जो है व्यवहारिक जगत से मेरे भाई, मेरी माँ, मेरी बहन, ये क्या है, सब व्यवहारिक जगत से सत्य है, लेकिन आध्यात्मिक रूप से, पारमार्थिक रूप से ये सत्य नहीं है। यह है ईश्वर की शक्ति है। और माया के दो कार्य हैं, ये जैसा कि आप जानते होंगे, या मैं बताना चाहता हूं, इसलिए मैं बता रहा हूं डिटेल से कि जब तक वेदांत दर्शन की फिलॉसफी समझेंगे नहीं, नहीं समझ पाएंगे, तब तक उसका एजुकेशनल इंपैक्ट क्या है ये समझना आपके लिए बहुत मुश्किल है। तो माया की दो शक्ति हैं, माया पहला आवरण, दूसरा विक्षेप। आवरण के द्वारा क्या करती है माया कि जो ब्रह्म का वास्तविक स्वरूप है उसको ढक देती है, और विक्षेप के द्वारा क्या होती है, उसके विभिन्न रूपों को जगत में उत्पन्न करती है। तो जगत में जितने भी तत्व देखते हैं ये ब्रह्मा के ही तत्व हैं। हम भी जो बात करें हम भी ब्रह्म के तत्व हैं, सारे चीज ब्रह्म के तत्व हैं, लेकिन ये व्यवहारिक रूप से सत्य नहीं है। और क्यों ऐसा दिखाई देता है? क्योंकि हम माया के द्वारा ब्रह्मा को हम आवृत कर चुके हैं। और एक और है कि माया जो है वह ब्रह्म का आश्रय और विषय दोनों है। जिस प्रकार कोई जादूगर है, आप जानते हो जो जो जादू जादूगर है जादूगर जादू दिखाता है तो वो संसार को प्रभावित करता है, न कि अपने आप को। यही कार्य ब्रह्मा का है, यही कार्य आपका है। तो ये अब आज नेक्स्ट क्वेश्चन है कि माया अविद्या में अंतर जो मैं बताया था, देखिए माया अविद्या को एक मानना वेदांत में खास तौर से शंकराचार्य ने माना, लेकिन बाद में माया अविद्या के में अंतर है। अविद्या जो है वो विद्या का अभाव है, या हम कह सकते हैं विद्या का अभावात्मक रूप, निगेटिव फॉर्म में अविद्या है। अविद्या, ध्यान दीजिए, अविद्या से जीव की उपाधि है, मतलब अविद्या, अविद्या से जीव को हम ढकते हैं, या जीव से उपाधि है, जबकि माया है वो ईश्वर की उपाधि है, ब्रह्मा की उपाधि है। मीन्स अविद्या के द्वारा जीव अजीव हो जाता है, माया के द्वारा ईश्वर ब्रह्मा ईश्वर हो जाता है। विद्या में, विद्या में तमोगुण की प्रधानता है, तमगुण, तमगुण जो चंचल का प्रतीक है, जबकि माया में सतगुण की प्रधानता है, क्योंकि माया ब्रह्मा की शक्ति है। तो इस प्रकार हम कह सकते हैं कि माया विद्या में मूलभूत अंतर है। काम, क्रोध, लोभ, मोह, माया, जितनी हम बातें करते हैं ये अविद्या के शस्त्र हैं, जबकि माया जो है इस असत्य को हटाकर या असत्य को करके वो हितों की बातें करती है। इसे माया क्या है, वो ब्रह्मा का स्वरूप शक्ति है। आत्मा, शंकराचार्य वेदांत माना कि आत्मा जो है ब्रह्मा का अंश है, या हम कह सकते हैं आत्मा ब्रह्मा में तादात्म्य संबंध है, आइडेंटिकल रिलेशन है। आत्मा ही ब्रह्मा है, ब्रह्मा ही आत्मा है। जैसा कि महात्मा गांधी ने कहा कि truth is a truth is a God, God is a truth. और अगर चाहें तो प्रयोजनवाद में कह सकते हैं, उसने विलियम जेम्स से कहा था कि truth is a useful, useful is a truth. इसी, इसी प्रकार वेदांता में शंकराचार्य ने कहा कि जो आत्मा है वही ब्रह्मा है, और जो ब्रह्मा है वही आत्मा है। इसीलिए वो आत्मा को अजर, अमर, अमृत मांगते हैं। आत्मा कभी मरती नहीं है, क्योंकि देखिए वेदांत पर गीता उपनिषद का प्रभाव बहुत ज़्यादा पड़ा है। वो मैं बाद में बताऊंगा जब उसकी व्याख्या करूंगा कि उसका क्या रोल है शिक्षा में। तो आत्मा का ज्ञान हम इसलिए नहीं प्राप्त कर सकते हैं क्योंकि हमारे ऊपर बुद्धि, मन, अहंकार का आवरण है। जिस दिन माया का आवरण हटेगा हमें शुद्ध ब्रह्मा ज्ञान की प्राप्ति होगी।
और देखिए, अगर एक लाइन में हम कहें तो वेदांत को जानना, जानने के लिए कई उसके गाइडलाइंस है, कई उसके कंडीशन है, वो मैं अध्ययन बताऊंगा आपको उसकी शिष्य विधियों में। जिस प्रकार हम रस्सी को सांप, सीप को मोती समझ बैठते हैं, आप करते हैं, ये, ये स्वाभाविक है। उसी प्रकार माया के द्वारा हम मन, बुद्धि, अहंकार को हम समझते हैं कि मेरी चेतना है। हम कहते हैं मेरा मकान, मेरा घर। नहीं, आपका मकान आपका घर नहीं है। जिस एक उदाहरण दूं, सोना, सोना वर्ड को आप चेंज नहीं कर सकते, लेकिन सोना का स्वरूप नाम बदलेगा। सोना से आभूषण बनाइए, कान में बनाइए, नाक में बनाइए, गले का हार बनाइए, ये विभिन्न रूप है, ये परिवर्तित है। लेकिन जो ब्रह्मा है, सोना है, क्या है? सोना को हम कुछ और नहीं कर सकते। सोना का ये तटस्थ लक्षण है, इसको हम चेंज नहीं कर सकते। तो आत्मा, इसलिए आत्मा जो है क्या है, ये असंस्कारिक है, ये इसमें ये सॉरी असंसारिक है, ये स्पिरिचुअल है, आध्यात्मिक है, ये व्यापक है, ये नित्य है, अनित्य नहीं है। इसलिए हम कह सकते हैं कि शंकराचार्य वेदांत दर्शन ने आत्मा को कहा कि ये हमारे प्रमाण से परे है, इसके बारे में हम केवल हम विश्वास कर सकते हैं, इसको हम सिद्ध नहीं कर सकते। नेक्स्ट तत्वमीमांसा में जीव विचार आता है। जीव क्या है? अद्वैत, अद्वैत वेदांत में जो जीव है, जैसे बताया है क्या है, यह ज्ञान है, अविद्या की सृष्टि है। ध्यान दीजिए, यहाँ जीव माया की सृष्टि नहीं है, यह जीव अविद्या की सृष्टि है कि अविद्या के द्वारा ही हमें जीव की उत्पत्ति होती है। जीव है हमारे अज्ञान का आश्रय है, और इसी जीव के कारण, अविद्या के कारण मैं कहता हूं मेरा अहम, मेरा मैं करता हूं। नहीं, करता आप नहीं है, करता कोई और है। आप तो इस जगत में एक शतरंज की मोहरे हैं, चलाने वाला ऊपर बैठा हुआ है। इसीलिए शंकराचार्य कहते हैं कि परमार्थ दोनों जीव ईश्वर जो है परमार्थिक दृष्टि से असत्य है, जबकि व्यवहारिक जगत से सत्य है। क्योंकि ब्रह्मा लीला करने के लिए वे माया के द्वारा इस सृष्टि में आता है और आने के बाद विभिन्न रूप धारण करता है। ठीक है, तो ये रहा उसका जीव। अब जीव आत्मा में क्या अंतर है? वही अंतर है जो आपका आ, आ, क्या बोलते हैं ब्रह्मा में। जीव क्या है? अनित्य है, परिवर्तनशील है, जबकि आत्मा क्या है? नित्य है, निर्भय है, या आकाश निरुपाधि है, अनंत है। सांसारिक होने के कारण वेदांत में जीव को कर्ता भोक्ता कहते हैं। तो ये सारी बातें हैं, इसमें डिटेल नहीं जाएंगे। नेक्स्ट जो इसका है वो मोक्ष, तत्वमीमांसा मोक्ष। मोक्ष जो क्या है ये जानिए, भारतीय दर्शन का जो मुख्य उद्देश्य है वो मोक्ष प्राप्त करना।
और सा विद्या विमुक्ते का मतलब क्या, विद्या शिक्षा वही है जिससे मुक्ति मिले। ये उपनिषद की है, लेकिन वेदांत भी मानता है। तो वेदांत दर्शन में आप जानते हैं कि मोक्ष के कई नाम हैं। कहीं कैवल कहा गया है, कहीं अपवर्ग कहा गया, सांख्य ने अपवर्ग कहा, जैन ने कैवल कहा, कहीं मुक्ति कहा गया, कहीं मोक्ष कहा गया। तो सारे दार्शनिक अपने अपने अनुसार मोक्ष की स्वरूप का नाम नाम दिए बदले हैं। तो जन्म, देखिए दो तरह की मुक्ति होती है। एक होती है विदेह मुक्ति, एक होती है जीवन मुक्ति, एक होती है सदेह मुक्ति या विदेह मुक्ति। तो जीवन मुक्ति शंकराचार्य दोनों मुक्ति मानते हैं, दोनों मुक्ति को मानते हैं। वो है सदेह मुक्ति, जीवन मुक्ति और सदेह मुक्ति, जबकि रामानुजाचार्य जीवन मुक्ति को नहीं मानते। अब क्या है, जैसे बताए थे आपको कि जन्म जन्म का कारण क्या है, दुख है। दुख का विनाश विनाश क्या है, मोक्ष है। तो मोक्ष क्या है, इसके बारे में शंकराचार्य ने कहा कि मोक्ष कुछ नहीं है। जैसा कि मैं बताया था कि दयानंद दयानंद जब ने नॉक किया, उन्होंने पूछा कौन है, तो कह रहा यही जानना चाहता हूं कि मैं कौन हूं। अपने स्वरूप को पहचानना, अपने स्थिति को जानना, अपने अस्तित्व को पहचानना, वो मोक्ष है। जैसा कि आप जा, जानते होंगे कि दस विद्वान थे और सब काउंट कर रहे हैं कि बताओ भाई एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, तो दसवां कौन है? तो बाद में उन्हें कहा कि दसवां मीन्स हम काउंट कर रहे हैं, दसवां मैं हूं। तो अपने स्वरूप को जानना, अपने स्थिति को जानना, इसीलिए सेल्फ रियलाइजेशन, आत्मानुभूति, अपने अस्तित्व को जानना ही मोक्ष है। या इसी इसी तरह शंकराचार्य ने कहा है कि अज्ञान के कारण क्या होता है कि हम जो नित्य है वो मुझे अनित्य दिखाई देती है, जो चैतन्य है वो हमें चैतन्य दिखाई देती है, जो संस, जो तो इसलिए जब ज्ञान के द्वारा, जिस प्रकार ज्ञान के द्वारा हमें सर्प की जगह रज्जु का भास होता है, ज्ञान के द्वारा मोती की जगह शिव का आभास होता है, यही यही स्थिति आपका जगत में है। जब हमको ब्रह्म ज्ञान प्राप्त होगा, जब मुझे ज्ञान प्राप्त होगा, इसीलिए ज्ञान के द्वारा हम अपनी स्थिति को प्राप्त करना ही मोक्ष है, ये शंकराचार्य ने बताया। और इसलिए शंकराचार्य ज्ञान कर्म दोनों को मानते हैं, लेकिन वो सबसे पहले वो ज्ञान को मानते हैं कि ज्ञान ही हमारा मुख्य उद्देश्य है। उन्होंने कहा कि जिस प्रकार दान भोग जितने भी लोभ माया मोह है, क्या है, हमारे कर्म के द्वारा होता है, और कर्म के द्वारा हम क्या होते हैं, लेकिन इस कर्म के द्वारा हम अपने चित्त को शुद्ध करते हैं। तो पहले शरीर शुद्ध होता है, फिर चिंता से शुद्ध से विशुद्ध ज्ञान प्राप्त होता है, और यही चित्त हमें क्या होता है, निर्मल बनाता है। निर्मल का मतलब क्या होता है, इसीलिए शंकराचार्य ने कहा कि तुम दसम, तुम ही दसवां हो।
ठीक है, तो अपने अस्तित्व को पहचानना ही मोक्ष है। अब ये जानने के बाद ये वेदांत दर्शन के मूलभूत आपके तत्व थे, और जैसा कि उदाहरण दे दिया, और जगत को उन्होंने तीन भागों में बांटा। ये सब बातें हम तत्व मीमांसा में। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि ज्ञान मीमांसा क्या है। ज्ञान मीमांसा के अंतर्गत शंकराचार्य या वेदांत दर्शन में ज्ञान मीमांसा किसे कहते हैं? देखिए, ज्ञान मीमांसा एपिस्टेमोलॉजी सबको मालूम है कि इसको बोलते हैं theory of knowledge. Theory of knowledge का मतलब ज्ञान क्या है, ज्ञान के स्रोत क्या है, ज्ञान की सीमाएं क्या है, ज्ञान के वैधता क्या है, ये सारी सारे संबंधित प्रश्नों का विवेचना दर्शन की जिस शाखा में की जाती है वो ज्ञान मीमांसा है। जैसा कि अगर हम पश्चात में जाने जाएंगे तो ज्ञान के स्रोत के बारे में कोई बुद्धिवादी है, कोई अनुभववादी है, कोई समीक्षावादी है। बुद्धिवादी मानते हैं कि बुद्धि ज्ञान का एक स्रोत है, जिसमें आपका सारे वो आपके देकार्ते स्पिनोजा लाइबनिज जाएंगे। अनुभववादी में वो अनुभव को मानते हैं जिसमें लाख बर्कली ह्यूम हो जाएंगे। समीक्षावादी में कांट को मानते हैं। तो हम पश्चात दर्शन नहीं जाएंगे, लेकिन भारतीय दर्शन में ज्ञान के दो रूप माना गया है। शंकराचार्य ने जो ज्ञान के दो भाग माने मा, माना है, वो एक पराज्ञान या अपराज्ञान। पराज्ञान का अपरा अपरा ज्ञान मतलब जिसको बोलते हैं सांसारिक, अपरा ज्ञान का संबंध सांसारिक से होता है, मटेरियल वर्ल्ड से होता है। जगत के दो रूप होते हैं, spiritual world and material world. तो जो परा परा ज्ञान है वो है स्पिरिचुअल वर्ल्ड, अपरा का मतलब होता है लौकिक और व्यवहारिक ज्ञान। इसीलिए ज्ञान के वो दो भाग करते हैं कि ज्ञान के दो स्वरूप है, एक परा जो हमारे इंद्रियों से परे है, ठीक है, जो इसीलिए वो पारमार्थिक वो पारमार्थिक सत्ता की बात करते हैं। तो परा ज्ञान का हमें नॉलेज कहाँ होता है, ज्ञान कहाँ प्राप्त होता है? पारमार्थिक जगत पे। व्यवहारिक जगत में जो ज्ञान है ये कहलाता है लौकिक व्यवहारिक जगत, ये कहलाता है अपरा विद्या। तो शंकराचार्य ने कहा कि जितने भी वेद, ब्राह्मण, आरण्यक, उपनिषद और गीता, ये तत्वमीमांसा को क्या मानते हैं? परा ज्ञान मानते हैं, और यही सच्चा ज्ञान है। क्योंकि जो अपरा ज्ञान है, अपरा विद्या है, वो उसका जो स्टेज, जो लोअर स्टेज है, जो परा ज्ञान है वो उसका अपर स्टेज है। और जो जब हम पर, इस ज्ञान के द्वारा ही मनुष्य मुक्ति को प्राप्त कर सकता है। और परा ज्ञान के लिए उन्होंने कुछ विधियां बताई, जैसा कि अब हम अब डिस्कस करेंगे। उसमें श्रवण है, मनन है, निधि ध्यासन है, और साथ में कहा कि जब परा ज्ञान को प्राप्त करने के लिए उस सबसे जो प्रमुख है, ये हम कह सकते हैं वेदांत वेदांत दर्शन का प्राण है, तो वो है साधन चतुष्टय। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि देखिए वेदांत दर्शन का अधिकारी वही हो सकता है जो साधन चतुष्ट चतुष्टय का अधिकारी हो या विद्वान हो।
ये हमें तो इसलिए वो कहते हैं कि साधन चतुष्टय में कई हैं, नित्य अनित्य वस्तु विवेक, भोग, विरक्ति, सम, दम, संयमाद, वो डिस्कस करेंगे। और उसी, उसी संदर्भ में रामानुजाचार्य ने कहा कि नहीं, ज्ञान के दो ज्ञान हैं, एक है धर्मीभूत ज्ञान, एक होता है धर्मभूत ज्ञान। धर्मीभूत ज्ञान का मतलब क्या होता है? जो कर्ता ज्ञान है। तो ये ज्ञान के रूप है, ये ज्ञान मीमांसा है अकॉर्डिंग टू वेदांता, वेदांता जो मानते हैं। अब जो आता है आचार मीमांसा, देखिए आचार मीमांसा, नित्य मीमांसा, इसको बोलते हैं इंग्लिश में एक्सियोलॉजी, और इसको, इसका संबंध थ्योरी ऑफ वैल्यू से है। और इस, इसके कई और पार्ट हैं, लॉजिक है, इथिक्स है, ये सब है आपके नीति शास्त्र और तर्क शास्त्र, ये, और एक है सौंदर्य शास्त्र, ये भी आपके एक्सियोलॉजी के अंदर आएगा। इसमें हम डिटेल नहीं जाएंगे। अब जो प्रश्न उठता है कि वेदांत दर्शन के अनुसार आचार मीमांसा क्या है या नीति मीमांसा क्या है। जैसा कि हम बताए पहले कि शंकराचार्य ने जीवन के दो रूप में बांटा है, एक अपरा, एक परा। अपरा का मतलब होता है व्यवहारिक जगत या लोक, लौकिक जगत। अपरा का, अपरा का मतलब आध्यात्मिक जगत। तो व्यवहारिक दृष्टि से मनुष्य को अपने वर्ण कर्म को निष्ठा ईमानदारी से करने की सलाह दी कि भैया जो आपका वर्ण कर्म है आप कीजिए, और जो व्यक्ति अपने वर्ण कर्म के अनुसार निष्ठापूर्वक ईमानदारी से कार्य कर, कर रहा है या उतना ही वो व्यवहारिक रूप से सफल होगा। कहने का मतलब कि वर्ण कर्म के अनुसार काम करना ही आपका नैतिक कर्तव्य है। संग-, जैसा कि अब भी मैं कहूं कि आज हम, अ, डॉक्टर सोमू सिंह ने जो ये बताया, क्या है हमारी एक नैतिक कर्तव्य है। हम टीचर हैं, हम एक शिक्षक होने का मेरा नैतिक कर्तव्य है कि कोविड नाइन्टीन के द्वारा जो बच्चे हमारे ज्ञान, हमारे मटेरियल से, अ, नहीं प्राप्त करें, उनको हम शिक्षा दें। ये हमारा नैतिक, ये हमारा नीतिमीमांसा है। फिर उन्होंने कहा कि शंकराचार्य बोल रहे हैं कि अंतिम उद्देश्य क्या है, मुक्ति प्राप्त करना। और मुक्ति प्राप्त करने का मतलब क्या होता है, शंकराचार्य बोलते हैं ऐसा नहीं है कि संसार छोड़ देना। इसलिए उन्होंने, अब मैंने बताया था कि संसार में रहते हुए मुक्ति प्राप्त करना, इसको बोलते हैं जी-, अ, जीवन मुक्ति, जीवन मुक्ति। तो विदेह मुक्ति, जीवन मुक्ति, दो मुक्ति मानते हैं। तो ये है आचार्य मीमांसा का मतलब कहते हैं कि क्या कहते हैं कि श्रवण, मनन, निधिध्यासन के द्वारा अपने कर्म करना और साथ साथ ही साधन चतुष्टय को अपना कर के द्वारा पालन करना ही मेरी नीति मीमांसा है। जबकि शंकराचार्य, अ, रामानुजाचार्य ने उन्होंने कहा कि वो अंतिम उद्देश्य क्या है, मुक्ति प्राप्त करना, इसलिए जीवन मुक्ति को नहीं मानते।
इस प्रकार उपयुक्त विवेचना के आधार पर हम कह सकते हैं ना, अब कह सकते हैं कि वेदांत दर्शन क्या है। वेदांत दर्शन जो अभी तक मैं डिस्कस किया, वेदांत दर्शन ज्ञान मीमांसा की प्रकाष्ठा है, या वेदों के अंत या अंतिम भाग में जो कुछ वर्णन किया गया है उनका निचोड़ ही वेदांत दर्शन है। यह भारतीय दर्शन की वह विचारधारा है जो इस ब्रह्मांड या ब्रह्मा को ईश्वर द्वारा निर्मित मानती है और यह भी मानती है कि जो ब्रह्मा है, आत्मा है, वो नित्य है, वस्तु जो यह अनित्य जगत है। और इस ब्रह्मा की सृष्टि की स्थिति ये मनुष्य की अंतिम उद्देश्य मुक्ति है, जिसके द्वारा हम कर्म योग, राजयोग, भक्ति योग से हम प्राप्त कर सकते हैं। ये वेदांत दर्शन के है। वेदांत दर्शन के मुख्य मुख्य सिद्धांत जैसा कि मैं अभी वर्णन कर चु, कर चुका हूँ, लेकिन जनरली हम थोड़ा सा हम बता दे रहे हैं कि ये ब्रह्मांड को, ब्रह्मा को मानता है। ये एक्चुअली ब्रह्म और जगत में उसका एक संबंध मानता है, कहता है कि ब्रह्म जो जगत में संबंध है, ब्रह्म क्या है वास्तविक और जगत क्या व्यवहारिक है, ये मैं डिस्कस कर चुका हूँ। और आत्मा जो है वो ब्रह्म का अंश है। और एक और बात कहता है कि जो मनुष्य जो है, इसका सिद्धांत है कि जो मनुष्य है वो अनंत ज्ञान है और शक्ति का स्रोत है। तो ये जब और मनुष्य के जीवन का अंतिम उद्देश्य मुक्ति है, जो मुक्ति की बात हम कर चुके हैं, तो ये मूल सिद्धांत है वेदांत दर्शन के अनुसार। अब हम जो अध्ययन डिस्कस करने जाएंगे कि आखिर एक और चीज़ है जो मैं बताया था कि साधन चतुष्टय की बात कर, करना, पराविद्या की बात करना, ज्ञान की बात करना, माया की बात करना, ये उसकी मूल सिद्धांत है। अब वेदांत दर्शन का Educational Implication क्या है, आखिर हम वेदांत दर्शन का अध्ययन क्यों करते हैं, इसकी क्या आवश्यकता है इसकी। मेरे प्यारे दोस्तों, जैसा कि मैं जानता, मैं मेरे अनुसार, मेरे हो सकता है कि कुछ लोग सहमत हो ना सहमत हो, वेदांत दर्शन अगर आपने पढ़ लिया तो किसी दर्शन की पढ़ने की आवश्यकता ही नहीं है, क्योंकि चाहे वो आपका आस्तिक दर्शन हो नास्तिक दर्शन हो, जैसा कि आपको मालूम है चार्वाक दर्शन, इसको बोलते हैं नास्तिक शिरोमणि, तो चाहे वो बृहस्पति द्वारा चार्वाक दर्शन हो, चाहे सांख्य दर्शन कपिल मुनि द्वारा सांख्य दर्शन हो, कोई भी दर्शन हो, मेरा मानना है कि वेदांत दर्शन सभी दर्शनों के जो मूलभूत दार्शनिक दृष्टिकोण है उसका समन्वय रूप है, या कह सकते हैं सागर है। चाहे आत्मा की बात हो, चाहे जीवन मुक्त की बात हो, चाहे जीव की बात हो, चाहे ईश्वर की बात हो, चाहे जगत की बात हो, चाहे परमात्मा की बात हो, और आपको मैं बताया था शुरू में कि वेद के लास्ट पार्ट में अंतिम, चाहे ऋग्वेद हो, जो भी वेद हो, उसके अंत भाग में ये क्वेश्चन पूछा जा-, जाता है, क्यों ऐसा होता है, क्या रीजन है। आपको मालूम है कि जहां क्यों कैसे प्रश्न उठना शुरू हो गया तो ये कहलाता है दार्शनिक, दार्शनिक अन्वेषण, क्योंकि जो दर्शन का आधार है वो क्यों और कैसे से होता है। अब यह है, और वेदांत दर्शन का सबसे जो बड़ा प्रभाव है वो हमारे शिक्षा पर है। तो शिक्षा का, वेदांत दर्शन का, वेदांत दर्शन शिक्षा पर क्या प्रभाव है, इसको जानने के लिए जो शिक्षा के जो महत्वपूर्ण अंग हैं, जो महत्वपूर्ण अंग का मतलब कि जैसे मान लीजिए कि शिक्षा क्या है और शिक्षा का उद्देश्य क्या है, हमारा पाठ्यक्रम कैसा होना चाहिए, विद्यार्थी क्या है, शिक्षक का रोल क्या है, अनुशासन कैसा होना चाहिए, ये सारी बातें जो हैं हमारे शिक्षा के अंग हैं। तो इन, इन शिक्षा के अंगों पर किस प्रकार वेदांत दर्शन का प्रभाव है, जैसा कि चाहे वो शंकराचार्य हो चाहे रामानुजाचार्य हो, वो कहीं न कहीं उनके तत्व मीमांसा का जो उद्देश्य है, ज्ञान मीमांसा का उद्देश्य है, आचार्य मीमांसा का उद्देश्य है, वो कहीं न कहीं हमारे शिक्षा के प्रमुख अंगों को प्रभावित करता है। शिक्षा क्या है? पहला, शिक्षा का अर्थ, क्योंकि शिक्षा का अर्थ वेदांत दर्शन का शिक्षा का अर्थ, अर्थ वही है जो उपनिषद में कहा गया है। उपनिषद का विचार है सा विद्या या विमुक्ति, मीन्स वास्तविक शिक्षा वह है जो मुक्ति दिलाए। अब ये बड़ा, ये देखिए कहने का मतलब उपनिषद का विचार है तो ये बहुत, ये दुर्लभ प्रश्न है अपने आप में कि कौन सी शिक्षा है जो मुक्ति दिलाए, किस मुक्ति की बात करते हैं। अब सॉरी, सो जैसा कि मैं बताया था कि वेदांत दर्शन का मतलब है, मानते हैं कि जीवन का अंतिम उद्देश्य मुक्ति पाना। वेदांत दर्शन नहीं, पूरा भारतीय दर्शन का अंतिम उद्देश्य है मोक्ष प्राप्त करना, और यही भारतीय दर्शन की एक बहुत बड़ी विशेषता है। और ये, और मुक्ति के लिए वेदांत दर्शन खासतौर से शंकराचार्य ज्ञान को, ज्ञान को मार्ग मानते हैं कि ज्ञान ही एक ऐसा मार्ग है जिससे मुक्ति प्राप्त कर सकती है, जबकि शंकराचार्य ज्ञान के साथ भक्ति को मानते हैं। ये ध्यान रखिएगा, कभी-कभी क्वेश्चन पूछता है यूजीसी नेट में, तो ज्ञान पूछता है कि शंकराचार्य के अनुसार मुक्ति का मार्ग क्या है, ज्ञान, ज्ञान कर्म, ज्ञान का तो ज्ञान मुख्य है। तो इस, इस ज्ञान के द्वारा ही हम क्या करते हैं कि मुक्ति प्राप्त करते हैं। और सारा जो संसार है, जो व्यवहारिक जगत है, मोह माया से लुप्त है। मेरे भाई, मेरी बहन, मेरा परिवार, मेरा घर, मेरी नौकरी, ये सारे सांसारिक मोह माया है। अब इस सांसारिक मोह माया, जबकि वास्तव में घर क्या है, आपका घर यहाँ नहीं है, हम तो क्या है, एक मुसाफिर हैं। हम नहीं, मुझे नहीं मालूम कल क्या होगा, ठीक है, हम रिटेल नहीं जा रहे हैं, अथवा फिर, फिर हमें आदर्शवादी में जाना पड़ेगा। तो इसलिए सांसारिक मोह माया से मुक्त होता है और भेद दृष्टि से मुक्त होता है, और वो जान जाता है कि मेरा, मैं क्या हूं। स्वयं को देखना, अपने को देखना, अपने और इस ज्ञान की प्राप्ति शिक्षा के द्वारा होती है। तो वेदांत दर्शन करता है कि शिक्षा क्या है, शिक्षा के द्वारा अपने स्वरूप को जानना, या वास्तविक शिक्षा वह है जो हमें मुक्ति दिलाए। ये शिक्षा की परिभाषा दिए हैं वेदांत। अब जब प्रश्न उठता है कि शिक्षा का उद्देश्य क्या है, देखिए कई किताबों में हम पढ़े हैं चारित्रिक विकास, मानसिक विकास, अरे ठीक, देखिए, लेकिन जब हम शिक्षा के उद्देश्य की बात हम करते हैं तो मुझे चाहिए शिक्षा के उद्देश्य के बारे में खास तौर से वेदांत के वेदांत के अनुसार करना चाहिए कि वेदांत के अनुसार शिक्षा का उद्देश्य क्या है। अब देखिए शंकराचार्य, ये जान जाइए कि जो शंकरा अभी कोई वेदांत दर्शन अनुसार ब्रह्मा ईश्वर एक ही है। नहीं नहीं, पहली बात कि वेदांत दर्शन सीपी सिंह ने पूछा, मैं जवाब देना चाहता हूं कि सर वेदांत दर्शन के अनुसार ब्रह्मा और ईश्वर एक ही है। पहली बात कि ईश्वर को नहीं मानता, केवल ब्रह्मा को मानता है। ईश्वर, ब्रह्मा ईश्वर को जो रामानुज मानते वेदांत दर्शन में, वेदांत दर्शन में जो ईश्वर है रामानुज के अनुसार वो सगुण ब्रह्म है। ये सीपी सिंह ने पूछा, तो मैं थोड़ा सा लेक्चर के बाद मैं जवाब दूंगा, जो भी आप लोग कमेंट होगा। तो वेदांत दर्शन के अनुसार नेक्स्ट है कि उद्देश्य क्या है। जैसा कि मैं पहले से बता रहा हूं कि वो पूरे जगत को तीन भाग में बांटा था, प्रतिभाषिक, व्यवहारिक, परमार्थिक। परमार्थिक जो क्या है सर्वोच्च है, व्यवहारिक मध्य में है और प्रतिभाषिक ये नीचे है। तो इसलिए वो कहते हैं अकॉर्डिंग टू वेदांत, वेदांता कि उनका एकमात्र उद्देश्य क्या है, विद्यार्थी के जो अज्ञान है, जो, जो विद्यार्थी के अज्ञान से मुक्त कर कर उसको ज्ञान का प्रतीत कराना। जो विद्यार्थियों में अज्ञान है, अविद्या है, उस अविद्या की मुक्ति कैसे प्राप्त किया, ये इसीलिए उन्होंने कहा कि अविद्या में विवेकपूर्ण भेद करना। जैसे मैं बताया था नित्य अनित्य विवेक, ये साधन चतुष्ट की बात कर रहे हैं। तो शिक्षा का मुख्य उद्देश्य अकॉर्डिंग टू वेदांता कि वो क्या करना है कि वो ये समझ सके कौन सी वस्तु नित्य है, कौन सी वस्तु अनित्य है, कौन सी सत्य है, कौन सी असत्य है। तो सत्य असत्य, नित्य अनित्य, सही गलत के विवेक का ज्ञान ज्ञान प्राप्त करना ही शिक्षा का मुख्य उद्देश्य है। और विद्या क्या मैं बता चुका, विद्या क्या है। इसी प्रकार ये उन्होंने कहा कि आत्मा ब्रह्मा तो एक ही है, आत्मा ब्रह्मा एक ही है। इसी प्रकार उन्होंने कहा कि वेदांत का जो मुख्य उद्देश्य है वो शिक्षा के द्वारा बालकों को मुक्ति प्राप्त करना या बालकों की स्थिति को प्राप्त करना। एक बार ध्यान दीजिएगा, दो शब्द है, एक है तत्वमसि, एक है अहम ब्रह्मास्मि। जब टीचर, जब जब शिक्षक बालक को पढ़ाने जाता है तो कहता तत्वमसि, तुम कौन है। और जिस दिन छात्र ये समझ लेता है, ध्यान दीजिए, ये हम बात कर रहे हैं इनपुट आउटपुट की बात कर रहा हूं कि जब जब गुरु के पास, देखिए उपनिषद का मतलब होता है उपनिषद, गुरु के समीप बैठकर ज्ञान प्राप्त करना, और उपनिषद ही वेदांत दर्शन है। तो जब शिष्य गुरु के पास जाता है तो शिष्य क्वेश्चन पूछता है तत्वमसि, तुम कौन हो। और जब कुछ दिन के बाद जब वही शिष्य बोलता है अहम ब्रह्मास्मि, मैं ही ब्रह्मा हूं, मतलब समझिए कि उसके वास्त वो अपने वास्तविक स्वरूप को जान गया, मीन्स उसको ब्रह्म ज्ञान प्राप्त हो गया। यही शिक्षा का उद्देश्य है अकॉर्डिंग टू वेदांता। तो वेदांता के अनुसार शिक्षा का उद्देश्य कई है। जैसे मान लीजिए तो उसके उद्देश्य को हम दो भाग में बांटते हैं, एक साधन उद्देश्य मुक्ति प्राप्त करना, उसके अलावा आप जानते हैं कि माने शरीर को शुद्ध करना, मानसिक विकास करना, नैतिक विकास करना। जैसा कि मैं बताया था अभी कि शंकराचार्य बोलते हैं वेदांता के अनुसार कि वर्ण कर्म कर्म के अनुसार अपना काम करना, जो हमारा वर्क है, जो हमारा कर्तव्य है, उसका हम पालन करना ही शिक्षा का उद्देश्य है। तो लेकिन अगर कहें तो शिक्षा का मुख्य उद्देश्य क्या है, तो शिक्षा का मुख्य उद्देश्य है बाल मुक्ति प्रदान करना, या ये कह सकते हैं कि बालक के अज्ञान की निवृत्ति या विद्या के द्वारा अविद्या का निवारण करना ही शिक्षा का मुख्य उद्देश्य है ये। और इसके लिए उन्होंने आ, साधन चतुष्टय को उन्होंने बात किया। तो इसकी चर्चा अब नेक्स्ट क्वेश्चन होता है कि आखिर पाठ्यक्रम कैसा होना चाहिए। आइए जान जाइए, जिस तरह की हमारी फिलासफी होगी, जिस तरह की हमारी दर्शन होंगे, उस प्रकार उसी प्रकार के हमारे पाठ्यक्रम होंगे। तो पाठ्यक्रम कैसा होना चाहिए, ये बहुत महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण प्रश्न है। जैसा कि हम बता चुके हैं कि शंकराचार्य या वेदांत दर्शन जगत के तीन रूप हैं, बताया था व्यवहारिक जगत, प्रतिभासिक जगत और आध्यात्मिक जगत। तो वेदांत दर्शन में शंकराचार्य कहते हैं कि अकॉर्डिंग टू जो जगत का कैटेगराइज किया गया है, ये जगत है, ये जगत है, उसके अनुसार पाठ्यक्रम होना चाहिए। प्रतिभासिक जगत के अनुसार कुछ और पाठ्यक्रम हो, व्यवहारिक जगत के अनुसार कुछ और पाठ्यक्रम हो, पारमार्थिक जगत के अनुसार कुछ और पाठ्यक्रम हो। इसलिए उन्होंने कहा कि जैसे अपरा विद्या का संबंध किससे है? व्यवहारिक से है। पराविद्या का संबंध किससे है? आध्यात्मिक से है। तो इन दोनों पक्षों के द्वारा हम हम पाठ्यक्रम पाठ्यक्रम का निर्धारण करें। जैसे पहला मैंने बताया था कि जो व्यवहारिक जगत है या प्रतिभासिक जगत है, इसके वस्तु क्या होते हैं? क्षण मात्र होते हैं, ये कल्पना भ्रम पर आधारित होते हैं। तो इसके अनुसार पाठ्यक्रम में कुछ होना चाहिए। लेकिन जनरली हम सामान्य रूप से रामानुज जी जनरली क्या होता है कि जो व्यवहारिक जगत में है, जैसे हमारी जो व्यवहारिक आवश्यकताओं की पूर्ति करता हो, उसके अनुसार हमें सब्जेक्ट का ज्ञान होना चाहिए। जैसे आप व्यवहारिक जगत में भाषा, मेडिसिन, चिकित्सा, गणित, ये जो हमारे वर्ण कर्म कर्म के अनुसार है, व्यवहारिक क्रियाओं में जैसे आपका भोजन या होम साइंस आदि विषयों का ज्ञान होना चाहिए। लेकिन आध्यात्मिक जो जगत है या कह सकते हैं जो पराविद्या है, इसमें साहित्य, धर्म, दर्शन आदि विषय का समावेश होना चाहिए। तो परमार्थिक क्रियाओं में, जहां तक क्रियाओं की बात है, इसमें हम क्या कर रहे हैं? अष्टांग योग की बात करते हैं, यम, नियम, आसन, प्राणायाम, इन क्रियाओं की बात होनी चाहिए। तो व्यवहारिक दृष्टि से मनुष्य मनुष्य में भेद होता है और शंकर दृष्टि कहते हैं कि जो पाठ्यक्रम हो वो जगत के अनुसार उसका कैटेगराइज हो। और जैसा कि अब मालूम है कि वैदिक काल में जो हमारे वर्णाश्रम थे उनके अनुसार सबका कर्म बटा था, उसमें हम डिटेल नहीं जाएंगे। तो जो कर्मों, जो पाठ्यचर है वेदांत के अनुसार, वो क्या होना चाहिए कि ऐसा होना चाहिए जो सभी, चाहे वो व्यवहारिक जगत की बात हो चाहे आध्यात्मिक जगत की बात हो। जबकि वर्ण भेद, वर्ण भेद की बात शंकराचार्य करते हैं, लेकिन रामानुजाचार्य इसका नहीं करते हैं। उन्होंने कहा कि सभी मनुष्य ईश्वर की रचना है और सभी समान आत्माधिकारी है, तो इसलिए हम जन्म के आधार पर उसका भेद नहीं कर सकते। ऐसा पाठ्यक्रम क्या होना चाहिए? समान होना चाहिए। जबकि शंकराचार्य पाठ्यक्रम में डिफरेंस, भिन्नता रखते हैं। अब जो आती है शिक्षण विधियां, देखिए वेदांत दर्शन में, या हम कह सकते हैं, पहले बताया था कि वेदांत दर्शन का अधिकारी वही हो सकता है, इसीलिए कभी-कभी वेदांत दर्शन को हम बोलते हैं अधिकृत दर्शन।
सब वेदांत दर्शन का ज्ञान नहीं प्राप्त सकता। आपको मालूम होगा कि जितने भी आचार्य हुए हैं, आचार्य प्राप्त करने के लिए हमें ब्रह्मसूत्र या ये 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 साधन चतुर्थ का ज्ञान होना चाहिए। अगर नहीं है तो हम वेदांत दर्शन के अधिकारी नहीं है। तो वेदांत दर्शन के जो अब बात करते हैं शिक्षण शिक्षण विधियों में, तो शिक्षण विधियों में जैसा कि मैं अभी ज्ञान प्राप्त करने के लिए वो कई विधियों की बात करते हैं और ख़ासतौर से पूरे शंकराचार्य ने जो ज्ञान प्राप्त के जो दो तरह के उपकरण माने हैं, एक आंतरिक उपकरण ज्ञान के, एक बाह्य उपकरण। और बाह्य उपकरण में वो जनरली कहते हैं कर्म इंद्रिया, जो कर्म इंद्रियाँ हैं और जो ज्ञान इंद्रियाँ वो आती हैं। और आंतरिक इंद्रिया में कहते हैं कि जो मन है, बुद्धि है, अहंकार है, चित्त है, ये सब हमारे ज्ञान के साधन हैं। तो इसके द्वारा हम ज्ञान प्राप्त कर सकते हैं। शंकर ने कहा कि जो चित्त, शंकर ने चित्त जो होता है उसकी अलग सत्ता मानी है। उन्होंने कहा कि जो इंद्रियाँ होती हैं हमारे चित्त की तरफ बढ़ाने के प्रयास करती हैं, और मन और वस्तु जो क्या होती है वो क्रिया और वस्तु के बीच में क्या करती है, एडजस्टमेंट करती है। और इसी द्वारा क्या होता है कि हम, हमें क्या होता है कि हम अपने अहम को छोड़कर हमें जो क्रिया चित्त पर ध्यान होती है और हमें ज्ञान प्राप्त होता है। मैं कहने का मतलब ये कि बुद्धि जो क्या, क्या करती है कि हमारे जो वृत्तियाँ चलती हैं, जो हमारी क्रियाएं चलती हैं, उसको एक चित्त पर रोककर हमें शांति प्रदान करती है, या कह सकते हैं कि इस चित्त से आत्मा की प्राप्त होती है। ज्ञान प्राप्त करने की स्रोत, देखिए प्रमाण की बात, भारतीय दर्शन में प्रमाण बहुत महत्वपूर्ण है और भारतीय दर्शन में प्रमाण कई हैं, शायद आपको मालूम होगा, लेकिन एक प्रमाण से ले, लेकर आठ प्रमाण तक है। लेकिन मुख्य रूप से आप समझ जाइए कि तीन प्रमाण शंकराचार्य मानते हैं, प्रत्यक्ष, अनुमान और शब्द, इसको बोलते हैं आगम। बाद के जो प्रवर्तक हैं वो अनु, अनुपलब्धि प्रमाण, अनुपलब्धि प्रमाण काफी मानने लगे, उसमें हम चर्चा नहीं करेंगे। लेकिन ज्ञान प्राप्त के स्रोत में उन्होंने कहा कि मुख्य रूप से चार स्रोत माना उन्होंने कि प्रत्यक्ष, अनुमान, शब्द और उपलब्धि। प्रत्यक्ष मतलब प्रत्यक्ष प्रमाण सब मानते हैं, चाहे वो आस्तिक हो चाहे नास्तिक हो। प्रत्यक्षम किम प्रमाणम, तो प्रत्यक्ष, प्रत्यक्षम किम प्रमाणम, I think doctor CP Singh ने पूछा है कि शंकर के ब्रह्म और रामानुज के ब्रह्म में क्या भेद है। डॉक्टर सीपी सिंह, जो शंकराचार्य के जो ब्रह्म है वो निर्विशेष है, निर्गुण है, वो एट्रीब्यूटलेस है, उसमें कोई नहीं है, क्योंकि वो केवल प्रिय ब्रह्म है, जबकि रामानुज का जो ब्रह्म है वो सगुण है। वो मतलब वो जो रामानुज का ब्रह्म है वही ईश्वर है।
इसीलिए शंकराचार्य का ब्रह्म सिद्धांत कहलाता अद्वैतवाद, क्योंकि वो ब्रह्म जीव में कोई द्वैत नहीं मानता, जबकि रामानुज का जो ब्रह्म है ईश्वर ही ब्रह्म है, इसीलिए जो ब्रह्म को सगुण ईश्वर, सगुण ब्रह्म कहा जाता है। ये अंतर है, बाकी डिटेल हम आपको बताएंगे अगर आप पूछेंगे तो। तो ज्ञान प्राप्त के साधन स्रोत हैं प्रत्यक्ष। प्रत्यक्ष मीन्स प्रत्यक्षम किम प्रमाण, ये चार्वाक भी मानता है कि भैया जो हमारी इंद्रियां देखती है वही प्रमाणित है। अब इंद्रियों के बाद क्या है मुझे नहीं मालूम है। हम ये यहाँ मैं यहाँ लेक्चर दे रहा हूँ, हमारे बाहर क्या हो रहा है हम नहीं कर सकते, इसीलिए प्रत्यक्ष ही प्रमाण है और ये मैक्सिमम इंद्रिय प्रत्यक्ष पर आधारित होना चाहिए। लेकिन जब शंकराचार्य ये इंद्रिय प्रत्यक्ष पर स्वीकार नहीं करते, इसीलिए वो अनुमान को माने। अनुमान क्या है? ये व्याप्ति पर आधारित है। जैसा कि आप जानते होंगे कि जहां जहां, बहुत बड़ा अच्छा उदाहरण है, जहां जहां धुआं है वहां आग है। तो ये व्याप्ति पर संबंध है कि धुआं को देखकर आग का अनुमान करना। और शब्द क्या है? भारतीय दर्शन में आपको मालूम है कि वेद क्या है, शब्द पर प्रमाण है। आप तो पुरुष है जिसको बोलते हैं कि वही हमारे प्रमाण है, इसके आधार पर हम कहते हैं। तो ये सारे ज्ञान प्राप्त के स्रोत है, ये विधियां हैं शंकराचार्य के अनुसार। और नेक्स्ट, ज्ञान प्राप्त के सोपान क्या है, कैसे हम ज्ञान प्राप्त करेंगे? जैसा कि मैं बताया था पराविद्या अपराविद्या, तो शंकराचार्य ने कहा कि जो ज्ञान प्राप्त के तीन सोपान उन्होंने बताया। ये सब लोग बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान दीजिए, बहुत तीन स्रोत है, तीन सोपान है। पहला श्रवण, दूसरा है मनन, तीसरा है निधि ध्यासन। अब श्रवण क्या है? श्रवण का मतलब होता है वेद, ब्राह्मण, उपनिषद, गीता आदि गुरु ग्रंथ, जितने भी हमारे ग्रंथ हैं, इनका श्रवण करना या स्वयं अध्याय, ये, ये दार्शनिक परिभाषा। लेकिन श्रवण का मतलब देखिए, जब हम, इसीलिए कहा गया है कि जब आप कोई लेक्चर हो तो सबसे पहला आप एक श्रोता बनिए। जब आपके अंदर स्वयं अध्याय, स्व अध्याय, सेल्फ स्टडी की कंसेप्ट डेवलप होगा, तभी एक आप अच्छा वक्ता बन सकते हैं। तो श्रवण पहले सुनिए और सुनने के बाद क्या कीजिए, उसको मनन कीजिए। तो अध्ययन के पश्चात क्या करें कि जो प्राप्त ज्ञान है उसको सोचिए, थिंकिंग कीजिए। पहला श्रवण, फिर मनन, और मनन करने के बाद जो ज्ञान है उसका मनन कीजिए, छोड़ दीजिए तो वो ज्ञान पूर्ण नहीं होगा। जो आपने वर्ड सीखा, जो आपने बातें सीखी, जो आपने सोचा, उसका प्रयोग कीजिए। निधि ध्यासन, प्राप्त ज्ञान का नित्य प्रयोग कीजिए।
मतलब कहने का मतलब ये कि श्रवण अध्ययन के पश्चात ज्ञान पर अधिकारी जो है वो कहते हैं कि वही अच्छा अधिकारी है जो श्रवण करे, मनन करे और ज्ञान प्राप्त करे। इस प्रकार ज्ञान प्राप्त करने की विधियाँ कई हैं, जैसा कि मैं बता चुका कि प्रत्यक्ष विधि, शंकराचार्य इंद्रिय ज्ञान को प्राप्त करने की बातें हैं, वह बाह्य उपकरण को मानते हैं और मन, बुद्धि, अहंकार, चित्त को मानते हैं। जैसा कि बताया ये आंतरिक है। और वो ये शंकराचार्य ने ये कहा है क्लियर कि ये जितने भी विधि है ये हमारे व्यवहारिक जगत को सत्य करने के लिए, पारमार्थिक जगत की सत्य प्रत्यक्ष भी संभव नहीं है। प्रश्नोत्तर विधि, ध्यान दीजिए, जो प्रश्नोत्तर विधि ये आदर्शवाद का प्राण है। अब प्रश्नोत्तर विधि का जनक कौन था? सुकरात। और आपको शायद मालूम होगा कि जब मंडन मिश्र, जो मंडन मिश्र थे, जो जो संवाद जो हुआ था वो प्रश्नों को हुआ था, क्योंकि मैक्सिमम उस समय प्रश्नों की आत्मा क्या है, परमात्मा क्या है, उसके संबंध क्या है, उसके स्वरूप क्या है, सारी बातें। तो और प्रश्नोत्तर विधि में क्या है कि ब्रह्म तत्व का उद्घाटन प्रश्नोत्तर बुद्धि से किया जाए। जैसे मैं आपको फिर उदाहरण दे रहा हूं कि जैसे ही शिष्य ने ना किया तो गुरु पूछता है, या समान रूप से जब कोई घर आता है ना किया तो आप पूछते हैं कौन है, कौन है, यही प्रश्न तो है, यही तो गूढ़ प्रश्न है। इसी का तो आज तक जवाब सारे दार्शनिक देते आए, अभी तक कोई दे नहीं पाया कि मैं कौन हूं। नो देम सेल्फ, अपने आप को जानो। तो ये चीज, तो इसलिए प्रश्नोत्तर विधि और प्रश्नोत्तर विधि जो वर्तमान जो प्रश्न विधि से उससे क्या होता है, भिन्न होता है। श्रोता शंकराचार्य ने कहा कि जो वक्ता है वो हमेशा शंका समाधान करेगा, ये क्या होता है, कैसे होता है, कैसे होता है। इस प्रकार शंका द्वारा उसका उत्तर देना, ये प्रश्नोत्तर विधि सबसे अच्छी विधि माना है शंकराचार्य ने। नेक्स्ट है उपदेश विधि। देखिए उपदेश विधि भी एक शिक्षण विधि अच्छा माना जाता है वेदांत दर्शन में, क्योंकि उनके अनुसार क्या होते हैं कि हम शास्त्रार्थ करते हैं, हम चर्चा करते हैं, समाधान करते हैं, शंका करते हैं। और इसका देखिए, देखिए उपदेश कौन देख सकता है? जो ज्ञान का अधिकारी हो। और ज्ञान का अधिकारी कौन हो सकता है? जो साधन चतुष्टय संपन्न हो। ठीक है, वो आएगा। फिर व्याख्या विधि भी बहुत ही महत्वपूर्ण है। शंकराचार्य आपको मालूम है कि उन्होंने आपको साथ मैं भी बताया था कि ब्रह्मसूत्र का रचयिता बादरायण है। ध्यान दीजिए, कभी कभी बहुत क्वेश्चन कंफ्यूज होता है। ब्रह्मसूत्र भाष्य और ब्रह्मसूत्र, जो ब्रह्मसूत्र है उसका रचयिता, उसके प्रतिपादक बादरायण है, जिनको हम वेद व्यास, वेद व्यास भी कहते हैं। लेकिन जब ब्रह्मसूत्र पर जो भाष्य लिखा गया, ब्रह्मसूत्र भाष्य, वो शंकराचार्य का है। शारीरिक, ये बाद में ला, कई कई आए हैं। तो जब भाष्य है वो ब्रह्मसूत्र ब्रह्मसूत्र का क्या है, वो व्याख्या के द्वारा उसका किया गया है, उसका एक तरह से कह, कह सकते हैं कि चर्चा के द्वारा उत्पन्न है। तो इसलिए शास्त्रार्थ के द्वारा हम क्या करते हैं, ये वर्तमान नेक्स्ट है व्याख्या विधि, बहुत ही महत्वपूर्ण विधि है। ये उपनिषदों ने कहा कि व्याख्या के द्वारा हम क्या करते हैं, कुछ उपमा देते हैं, दृष्टांत देते हैं। जैसे आप देखते होंगे शंकराचार्य में अगर सिद्ध करना है कि जैसे प्रश्न उठता है, कोई कहता है कि वेदांत दर्शन, अभी से कोई पूछ सकता है कि ब्रह्मा एक है, लेकिन ब्रह्मा एक है कैसे पूरी सृष्टि में अनेक रूप में है? आप कहते हैं कण कण ब्रह्मा है, तो उसका आप उपमा दे सकते हैं, जैसे सूर्य और उसका प्रतिबिंब। तो उपमा का भी, दृष्टांत का प्रयोग भी कर सकते हैं व्याख्या में। तो व्याख्या विधि भी शिक्षा विधि में महत्वपूर्ण वेदांत। स्वाध्याय विधि ये बहुत महत्वपूर्ण है। मनन बताना, मनन श्रवण, स्व स्वाध्याय, ये सब शंकर ने आप, आपको शायद मालूम हो कि शंकर ने बत्तीस साल की उम्र में सारा सारी पुस्तक, सारा ज्ञान प्राप्त कर लिया। तो वो कहते हैं कि अल्प जीवन में उन्होंने प्राप्त किया। और ये क्यों? क्योंकि उपनिषद और गीता वेद को पढ़ा। तो कभी-कभी स्वयं अध्याय और लॉकडाउन को जैसे आप देख ही रहे हैं कि सब लोग स्वाध्याय, तो स्वाध्याय के द्वारा क्या है कि वो अपने स्वाध्याय होगा तो मनन करेगा, सोचेगा, और उससे क्या होगी, एकाग्रता आएगी। तो स्वयं स्वाध्याय विधि भी वेदांत दर्शन वेदांत दर्शन के अनुसार प्रमुख विधि है। नेक्स्ट है अध्यारोप अपवाद। ये देखिए, ये बहुत महत्वपूर्ण विधि है। जैसे मैं बताया था माया के दो रूप है। अध्यारोप करना शंकराचार्य की एक बहुत अच्छी रचना है उसको, जिसका नाम है विवेक चूड़ामणि, और दूसरा है उपदेश सहस्त्री में उन्होंने ब्रह्म का ज्ञान प्राप्त करने की इस विधि का उपयोग किया। शंकराचार्य की दो रचनाएं हैं। उन्होंने कहा कि जो निष्प्रंच ब्रह्मा है, जो निर्विकल्प ब्रह्मा है, जो निर्गुण ब्रह्मा है, उसको प्राप्त करने के लिए प्रपंच का सहारा लिया जाता है। प्रपंच का मतलब ये होता है कि सर्वप्रथम आत्मा के ऊपर शरीर धर्मों का हम क्या करते हैं, आरोप लगाते हैं, और, और आत्मा ही शरीर, मन, बुद्धि आदि सब कुछ है। इसे हम कहते हैं अध्यारोप। बताया था ना, किसी भी वास्तविक वस्तु के ऊपर आरोप करना, उसके वास्तविक स्वरूप को छिपा देना अध्यारोप है। और जब वह विभिन्न द्वारा या विभिन्न युक्तियों द्वारा आत्मा में आरोपित जितने भी धर्म है वो आत्मा से भिन्न सिद्ध किया जा सकता है या विभिन्न रूप धारण करता है, वो कहलाता है अपवाद। तो ये विधियां, दोनों विधियां काफी महत्वपूर्ण हैं। और जो अभी बताया था कि सबसे जो प्रमुख विधि है वो है श्रवण, मनन, निधिध्यासन। तो श्रवण, मनन, निधिध्यासन ये बहुत महत्वपूर्ण विधि मानी जाती है वेदांत वेदांत दर्शन में। उसके बाद आगम में मैंने वर्णन कर लिया। अब जो नेक्स्ट क्वेश्चन आता है वो है शिक्षक, कि शिक्षक का क्या रोल है।
वेदांत दर्शन में शिक्षक का बहुत बड़ा, कह सकते बहुत बड़ी भूमिका है। और इसलिए वेदांत दर्शन ने कहा कि शिक्षक ऐसा होना चाहिए, शिक्षक ऐसा हो कि जो सत्ता की अनुभूति कर लिया हो। सत्ता का अनुभूति कर लिया का मतलब कि वो पूरे परमार्थिक सत्ता का अनुभूति कर लिया हो और जो स्वयं मुक्त न हो, स्वयं बंधन में हो, स्वयं अविद्या में हो, वो ज्ञान प्राप्त, वो ज्ञान कैसे दे पाएगा। इसीलिए वो कहते हैं कि जो शिक्षक होता है वो शिक्षक वही शिक्षक है जो वही अधिकारी है जो वेदांत के साधन चतुर्थ से संपन्न हो। इसीलिए वो शंकर ने गुरु के दो कार्य बताया शिक्षक के। पहला कि व्यवहारिक जीवन के लिए बच्चों को तैयार करना और दूसरा उसे आध्यात्मिक जीवन प्राप्त करना या उसे मुक्ति के मार्ग के लिए अवसर प्रदान करना। ये देखिए, व्यवहारिक जीवन के लिए तैयार करना ये तो बहुत आसान विषय है। और जैसा कि मैं बताया था कि तत्वमसि अर्थात तू ही ब्रह्मा है, और जब शिष्य अंत में ये कहेगा कि नहीं अहम ब्रह्मास्मि, इसका मतलब ये हुआ कि मैं ब्रह्मा हूं, इसमें इसका मतलब क्या हुआ कि उसको मुक्ति का मार्ग प्राप्त हो गया या उसे ब्रह्म ज्ञान की प्राप्त हो गई। तो शिक्षक पहला तभी कर सकता है जब खुद ज्ञानी हो। अगर शिक्षक ज्ञानी ना हो, शिक्षक का सब्जेक्ट का ज्ञान नहीं हो, उसको ये नहीं मालूम है कि किस प्रकार हम ज्ञान प्राप्त कर सकते हैं, कौन-कौन से उसकी विधियां हैं, किस प्रकार हम आ, साधन चतुष्टय का उपयोग करेंगे, वो कैसे कर पाएगा। इसीलिए शिक्षक को साधन चतुष्टय, नित्य अनित्य ज्ञान, साधन चतुष्टय क्या है ये इसके बारे में मैं अभी बताया था कि साधन चतुष्टय में यह है कि नित्य अनित्य वस्तु मीन्स जो आपकी वस्तुएं हैं, कौन सी नित्य है, कौन सी अनित्य है, कौन सी सत्य है, कौन सी असत्य है, इसके अंतर करने का ज्ञान प्राप्त हो, पहला है। ये हम बता रहे हैं शिक्षक बनने की क्वालिटी, कि शिक्षक की क्या अनिवार्य गुण होना चाहिए। पहला कि वो नित्य अनित्य विवेक, प्रथम प्रथम साधन है कि नित्य अनित्य विवेक वस्तु का ज्ञान प्राप्त कर सके, अधिकारी हो। दूसरा है यह मुतार्थ भोग विराग मीन्स विवेक पूर्ण ज्ञान प्राप्त करने के बाद वो क्या करे, तृष्णा का त्याग हो। तृष्णा का त्याग का मतलब क्या होता है कि जो लौकिक परलौकिक जितने भी ज्ञाने हैं उसका त्याग कर दे, आकांक्षा ना हो, कोई लालसा ना हो, कोई लालच ना हो। ये तभी तब, क्योंकि लालच क्या होता है, शिक्षक को संयमित नहीं बनाता और वो लक्ष्य को बढ़ने के लिए कठिन कठिनाई पैदा करेगा। इसलिए लौकिक परलौकिक भोगों की कामना से मुक्ति दिलाना ये कहलाता है। तृतीय जो साधन है, तीसरा जो क्वालिटी होना चाहिए वो होना चाहिए सम दम आदि साधन संपत्ति से संपन्न होना चाहिए, क्योंकि उनके अनुसार छह प्रकार की उन्होंने मांगा। सम, सम का मतलब होता है, सम का मतलब होता है मन का संयम, मन को कैसे कंट्रोल किया जाए। दम का मतलब होता है इंद्रियों का संयम। उपरति का मतलब होता है कि जो निहित कर्म है, जो विधि पूर्वक है, उसका हम परित्याग करें, क्योंकि जब कर्मों के प्रति आसक्त होंगे तो हमें ये हम ब्रह्म ज्ञान के अधिकारी नहीं हो पाएंगे, हम शिक्षक नहीं बन पाएंगे। तीसरा जिसका है वो है शरीर का शीतोष्ण, गर्मी जाड़ा जितने भी है सहन शक्ति होना चाहिए। इसी प्रकार याद है कि जितने भी हमारे ऋषि पुरुष थे वो पेड़ों के नीचे, आश्रमों के बाहर शिक्षा ग्रहण करते थे, क्योंकि उनको सारी रीतियों, चाहे गर्मी हो चाहे जाड़ा हो बरसात हो, सबके अंदर उनके सहन शक्ति का ज्ञान होता था। तो ये होना चाहिए। और जो लास्ट है वो श्रद्धा। और पांचवा समाधान। समाधान का मतलब क्या होता है कि वो श्रवण, श्रवण मनन, निधिध्यासन आदि के प्रति उनका समाधान हो। तो ये और लास्ट है वो है मुमुक्ष, तो मोक्ष प्राप्त करने का अधिकारी हो, या मुमुक्ष मीन्स मोक्ष प्राप्त करने की इच्छा हो। अगर मोक्ष प्राप्त की इच्छा ही नहीं हो, यही अधिकारी है जो आचार्य कहलाता है। तो शिक्षक को, या जब शिक्षक इस सारे गुणों संपन्न होगा तभी वो छात्र को मुक्ति प्राप्त करने का साधन बता सकता है। जैसा कि मैं भी चर्चा किया कि और वो शिक्षक को जीवन मुक्ति होना चाहिए, और उसके बाद अभी बताया कि फिर जबकि रामानुजाचार्य ने उसका विचार भिन्न है, वो कहते हैं नहीं, इस जगत में कोई व्यक्ति पूर्ण नहीं है, शिक्षक पूर्ण होने की अपेक्षा, क्योंकि जो जो शिक्षक की कल्पना शंकराचार्य ने किया है वो रामानुजाचार्य कहने के मुश्किल है, ऐसा शिक्षक ढूंढना मुश्किल है। इसीलिए रामानुजाचार्य कहते हैं कि नहीं, वो आचरण से सुख हो, आचरण से अच्छा हो, ज्ञान ज्ञाता हो, सब्जेक्ट के ज्ञान हो, वो टीचर हो, वो अच्छा टीचर। अब नेक्स्ट जो है वो है विद्यार्थी। अब देखिए वेदांत दर्शन में जो छात्र है उसकी कल्पना बहुत अच्छी है, क्योंकि वेदांत दर्शन यही ऐसा दर्शन है जो कहता है कि एकमात्र सत्य क्या है, ब्रह्मा है। और जो विद्यार्थी जो हमारे जो है वो हमारे क्या है, शरीर आत्मा दोनों के सम्मिश्रण से बने हुए हैं। इसीलिए अद्वैत वेदांत वेदांत ने कहा, में खास शंकराचार्य ने कहा कि छात्रों की संकल्पना, छात्रों में अनंत ज्ञान है, ये ध्यान दीजिए। अब यहां कुछ लोग सहमत नहीं होंगे, उन्होंने कहा कि छात्र सभी रूप से समान है। ये तो व्यवहारिक जगत में हम कहते हैं कि इनका कलर ये है, इनका मानसिक स्तर क्या है, लेकिन सब सब आत्मा के संतान है, सबकी आत्मा एक है, सबकी सब ब्रह्म के संतान है, तो उसमें समानता है, लेकिन नाम, रूप, रंग के अनुसार उनमें अनेकताएं हैं, विभिन्नताएं हैं। वो विभिन्नताएं क्या होता है, समय के अनुसार, परिस्थिति के अनुसार, लोकेलिटी के अनुसार उसमें चेंज आते हैं। लेकिन सारे छात्र क्योंकि ब्रह्म के संतान है तो ब्रह्म के द्वारा निहित ज्ञान सब में समान है। शिक्षक का कार्य क्या है? उस ज्ञान पर प्रकाश डालना, उनके वास्तविक स्थिति को बताना। तो इस प्रकार अद्वैत वेदांत में कहा कि जो जो टीचर है, बालक है, उसमें अनंत ज्ञान, अनंत शक्ति का भंडार होता है। और इसीलिए जितने भी विभिन्नताएं मैं बताया था, ये देखते हैं ये क्या है, ये जो विभिन्नताएं हैं ये बालकों के तटस्थ लक्षण है, ये कभी बदल है, लेकिन जो स्वरूप लक्षण है वो है उसकी ब्रह्म ज्ञान। और इसीलिए व्यवहारिक जगत में सारे छात्र भिन्न भिन्न होते हैं, लेकिन जब परमार्थिक रूप जगत में जब उनको अहम ब्रह्मास्मि की क्या ज्ञान होगा, तब वो क्या हुआ, तब वो एक हो जाएंगे, उसमें कोई समानता नहीं होगी। जैसा कि शंकराचार्य लिखते हैं कि ये जितने भी प्रत्यक्ष छात्र हैं उनमें शारीरिक, मानसिक, बौद्धिक भिन्नता दिखाई देती है। और ये भिन्नता का कारण क्या है? कर्म है। अपने कर्म और वर्ण के अनुसार उनमें भिन्नता है। और यही कर्म भिन्नता जो बताया था हमने, ये तटस्थ लक्षण है। और जैसे ही छात्र ब्रह्म ज्ञान प्राप्त करेगा तो सभी में क्या समानता आ जाएगी। इसीलिए साधन चतुष्टय में इंद्रिय निग्रह, मन की एकाग्रता, भोग से विरक्ति, गुरु में श्रद्धा आदि जो महत्व है, ये व्यवहारिक ज्ञान के पास दृष्टि होता है। आज के छात्र यदि शंकर की बात मान लें तो हम समझे सभी समस्याओं का अंत हो जाएगा। तो जो शंकराचार्य के अनुसार जो छात्र हैं वो हमारे ब्रह्म के अंश हैं, ब्रह्म के द्वारा ही ये एक लीला के पात्र हैं जो समय व्यवहारिक रूप से उनमें भिन्नता है। और इसीलिए बालक के व्यक्तित्व के निर्माण के लिए तीन स्टेप बताते हैं। एक तो बालक का नाम शरीर है, उसका भौतिक वातावरण के अनुसार उसका परिवर्तन होता है और वो आत्मा का एक अंश है। इसके अलावा वो शंकराचार्य ने कहा है कि जो चेतना होती है बालक में, उसके चार स्टेज मानते हैं। प्रथम जो अवस्था है वो उसको बोलते हैं जागृत अवस्था। और जागृत अवस्था में क्या होता है कि इंद्रियां और मन की सहायता से वो, इसमें क्या होता है, इंद्रियां मन दोनों क्या होते हैं, एक्टिव होते हैं। जबकि दूसरा अवस्था है स्वप्न अवस्था। इसमें क्या होता है, इंद्रियां निष्क्रिय हो जाती है, शांत हो जाती है, मन काफी सक्रिय हो जाता है। जब हम स्वप्न देखते हैं तो इंद्रियां तो सो जाते हैं, लेकिन स्वप्न में क्या होता है, हमारे मन अब यहां बैठे यहां से मैं मन चला जाएगा अमेरिका। जागृत अवस्था में इंद्रियां का प्रभाव तो अंकित रहते हैं, लेकिन मन का भी पदार्थ का अनुभव हम कर सकते हैं। और जो सुसुप्त अवस्था है ये निद्रा अवस्था है, न सोए हुए हैं न जगे हुए हैं। इसमें क्या होता है, मन कार्य करना भी बंद कर देता है। परंतु क्या होती है, जो आपकी चेतना होती है वो काफी एक्टिव होती है। और जो सुसुप्त अवस्था में क्या होती है कि व्यक्ति का जो असली रूप क्या होता है वो प्रकट होता है, और लास्ट में होता है मुक्तावस्था। और जो तुरीय अवस्था होती है ये सबसे महत्वपूर्ण होती है, जो शंकराचार्य के अनुसार वेदांत दर्शन में मोक्ष की अवस्था है। तो तुरीय अवस्था ही उनके अनुसार इसमें आत्म शांति मिलती है, यही विद्यार्थियों का स्वरूप है। अब जो अनुशासन, अनुशासन जनरली आप जानते हैं कि शंकराचार्य आदर्शवाद की बात, आदर्शवाद समर्थक है। तो शंकराचार्य ने अनुशासन कहा कि देखिए बच्चा को अनुशासित होना चाहिए, लेकिन अनुशासन का मतलब हम दंड नहीं दे सकते। ये ध्यान दीजिए, कभी भी शंकराचार्य ने अनुशासन में कभी बच्चों को दंड की कल्पना नहीं किया। वेदांत दर्शन में अनुशासन ने कहा कि भाई अनुशासन तो हम करेंगे, लेकिन अनुशासन के लिए उनको हम किसी प्रकार दंड संभव नहीं है। कारण क्या है कि वो कहते हैं कि किसी भी बालक की प्रकृति की चार अवस्थाएं होती हैं। ध्यान दीजिए, बालक की चार अवस्था होती हैं जिसका आप जानते हैं क्षिप्त, विक्षिप्त, मुधा और एकाग्रता। ये चार अवस्थाएं बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि ये चार अवस्थाओं के द्वारा ही हम किस अवस्था में अनुशासन का पालन करते हैं। तो क्षिप्त अवस्था वह अवस्था जो मानी जाती है जो सबसे, जिसमें बच्चा जो जो है अपने इंद्रियों के अधीन रहता है। इसमें जो सेंसेस है वो काफ़ी एक्टिव होती हैं और वो अपना ध्यान केंद्रित नहीं कर पाता। ये लो स्टेज है, निम्न स्तर बोलते हैं उसको। फिर विक्षिप्त अवस्था, यह अवस्था जो है बच्चा इंद्रियों पर कुछ नियंत्रण करने योग्य बनता है और थोड़े समय पर ध्यान केंद्रित करता है। अनुशासन कभी भी दंड का वो कहते हैं आत्म अनुशासन। आत्म अनुशासन में दंड की बात नहीं करते हैं, इसीलिए कहते हैं कि बालक के चार स्टेज है। क्षिप्त में क्या होता है कि जो क्षिप्त में इंद्रियां एक्टिव होती हैं और इंद्रियों पर कंट्रोल करना या केंद्र करना बहुत मुश्किल होता है। विक्षिप्त क्या होता है कि इंद्रियों पर कुछ समय के लिए कंट्रोल करता है और कुछ समय के लिए वो ध्यान छोड़ देता है। मुदा होता ये अवस्था क्या होती है, जो तीसरी अवस्था है उसको बोलते हैं मूढ़ अवस्था बोलते हैं इसको। यह है, इस अवस्था में बालक अपने इंद्रियों को काफी नियंत्रण हो जाता है, परंतु क्या होता है कि आलस्य बस इधर उधर अपना, इसमें इंद्रियों का दास नहीं रहता। लास्ट है एकाग्रता। यह अवस्था बच्चे को इंद्रियां, चाहे मन हो, बुद्धि हो, अहंकार हो, चित्त हो, सभी पर अपने आप को नियंत्रित कर देता है। और एकाग्रता बहुत अच्छी स्टेज है अनुशासन में। तो इसी इसलिए शंकराचार्य के अनुसार कि ये उच्च कोटि का अनुशासन होता है। वास्तव में अनुशासन का अर्थ उन्होंने कहा कि एकाग्रता। एकाग्रता मतलब वो सारे स्टेज को पार करते हुए अगर एकाग्रता कर रहा है तो ऑटोमेटिक वो शंकराचार्य इसलिए आत्म अनुशासन की बात करते हैं, तब उसे यही सच्चा अनुशासन है। इसलिए शंकराचार्य ने अनुशासन की संज्ञा दी। और इसके लिए उन्होंने कहा कि जो अष्टांग योग की बातें हम करते हैं। अब एक किसी ने प्रश्न किया कि सगर सर अगर हम गुरु द्रोणाचार्य की बात करते हैं तो कहीं कहीं एकलव्य के साथ हुई है, इसमें गुरु द्रोणाचार्य की आर्य शिक्षा नहीं है। आ, महिमा जैन जी, मैं आपको जवाब दूंगा। ये देखिए, ऐसा कोई ऐसा कुछ नहीं है। आपने पूछा कि अस्वस्थ असमानता हुई है। देखिए, ये असमानता समानता की बात है महिमा जैन जी, इसलिए मैं बता रहा हूँ। वेदांत दर्शन में तो कोई असमानता है ही नहीं। मैं अभी उसकी बात करने जा रहा हूँ। ये जान जाइए, जो भी आज हमारे भेदभाव है, चाहे धर्म के नाम पर, चाहे जात के नाम पर, चाहे कास्ट के नाम पर, किसी के नाम पर, अगर वेदांत दर्शन को वास्तव में आपने आ, कोई पढ़ लिया, वेदांत दर्शन कहता है कि जो भिन्नता है हमारी अज्ञानतावश है, ये माया के द्वारा है, जबकि हम सारे जो हैं उसी ब्रह्म के संतान हैं। इसलिए आपको मालूम होता है कि जो विद्यालयों में जो शिक्षा की कल्पना, सॉरी, जो छात्रों की कल्पना किया है, वेदांत दर्शन कहा कि सारे छात्र समान हैं, सब समान थे क्योंकि ब्रह्म के संतान है, जैसा कि वेदांत दर्शन मानता है। ये तो हम भिन्नता आप करते हैं, वो स्कूल में यहाँ जन्म लीजिए वहाँ नहीं, ये तो डिस्क्रिमिनेशन कौन करता है? हमारी अज्ञानता बस, ये मिथ्या है। उसी प्रकार मिथ्या है जिस प्रकार हम भ्रम में जी रहे हैं। जैसे मुझे ज्ञान प्राप्त होगा, जैसे मुझे ब्रह्म ज्ञान प्राप्त होगा, तब ना हमारे में और ना आप में किसी भेद में भाव नहीं रहेगा। ये जो भिन्नताएं दिखाई दे रही है ये व्यवहारिक जगत का है, परमार्थिक जगत में सब लोग समान है। तो इस बात की तो अब ये मेरे मेरी राय से अब जो वो जो बता रहे हैं आप कि द्रोणाचार्य ने और शिक्षा, आ, लेकिन मेरे अनुसार कि सारे जो धर्म में सारे जो चाहे द्रोणाचार्य एकलव्य हो चाहे सभी लोग समान हैं, ये जो डिस्क्रिमिनेशन है, ये जो भेदभाव है, ये तो व्यवहारिक जगत में लोग करते हैं। क्यों करते हैं? क्योंकि उनको अविद्या है, उनके ऊपर माया का आवरण है, जबकि हम लोग ब्रह्म के संतान हैं। ठीक है, तो मेरे अनुसार आ, सब लोग समान हैं, यही शंकराचार्य की देन है। अब नेक्स्ट जो क्वेश्चन जो नेक्स्ट जो क्वेश्चन आता है, ये क्वेश्चन आता है कि आखिर शंकराचार्य का उनके शिक्षा के समझने के बाद, शिक्षण विधि के समझने के बाद, पाठ्यक्रम को समझने के बाद, उनका शिक्षक का रोल क्या है, छात्र का क्या है, वो अन्य पक्षों की बातें बारे में क्या बात करते हैं। तो शंकराचार्य रामानुजाचार्य का विचार दोनों में भिन्नताएं हैं। क्यों भिन्नताएं हैं? कि शंकराचार्य प्योर अद्वैतवादी हैं और इसीलिए, लेकिन अब हम अभी तो जो डिस्कस किए हैं कि शंकराचार्य का हिस्ट्री क्या है, प्रवर्तक क्या है, इसके बाद उनका Educational Implication क्या है, लेकिन जो लास्ट क्वेश्चन है, आखिर इन दर्शन का हमारे शैक्षिक जीवन में क्या महत्व है। मेरे दोस्तों, अगर थोड़ा बहुत अगर शंकराचार्य की दर्शन समझ में अगर आप समझे होंगे, मैं कोशिश किया, हो सकता है कि समझ में आए तो ना हो, लेकिन अच्छा, थैंक यू ज्योति। अब मेरी वॉइस ठीक है? अब ठीक है आवाज़? ज्योति शुक्ला ने कहा कि सर आपकी आवाज़ काफ़ी स्लो है, अब आवाज़ ठीक है? कृपया कोई बताए मुझे, कोई मुझे कमेंट करके बताए कि मेरी आवाज़ ठीक है, क्योंकि किसी ने कमेंट दिया कि आपकी आवाज़ काफ़ी स्लो आ रही है। अच्छा, आप ठीक है, थैंक यू, थैंक यू महिमा। तो मेरे कहने का मतलब कि अब हम ये शंकराचार्य की तत्वमीमांसा क्या, वेदांत दर्शन की तत्वमीमांसा क्या, ज्ञान मीमांसा क्या, मूल्य मीमांसा क्या, फिर उसका क्या ब्रह्मा है, क्या माया, इस सब अध्ययन के बाद करने के बाद अब जो मेन क्वेश्चन है ये बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि देखिए एग्जाम में या कहीं भी ये पूछा जाता है कि इस वेदांत दर्शन का शैक्षिक उपयोगिता क्या है, ये बहुत महत्वपूर्ण है। तो मैं कोशिश करूंगा कि शैक्षिक उपयोगिता उसका क्या है, इसका हम आ, बताने का कोशिश करूंगा शिक्षा के अंगों के द्वारा। अगर एग्जाम आप चाहें तो एक साथ लिख सकते हैं, लेकिन मैं कोशिश करूंगा कि जो मैंने पढ़ाया है उसको एक समराइज कर दूं। देखिए, पहली बात कि शिक्षा का जितना पहला पहली पहली उपयोगिता देखिए, पहला Educational Implication क्या है, वेदांत दर्शन ने शिक्षा की परिभाषा, शिक्षा की सार्थकता, शिक्षा की कह सकते हैं अर्थ, जितनी सटीक व्याख्या वेदांत दर्शन ने किया है उतना अन्य दर्शन नहीं। क्यों? क्योंकि ये वो ये कहते हैं कि शिक्षा, कोई भी शिक्षा शिक्षा हो सकती है जो हमें मुक्ति प्रदान करे। मुक्ति का मतलब ये नहीं कि मरण, जीवन से मुक्ति। मुक्ति का मतलब कि अपने जीवन में रहते हुए लोभ, क्रोध, मोह, माया और सकाम कर्मों का त्याग करना। आज अभी हम अभी हम कहें तो हमारे जो सोमू सिंह जी हैं, ये निष्काम कर्म कर रहे हैं। इन्होंने एक बहुत बड़ा त्याग किया, पूरे पूरे माने वर्ल्ड विश्व के लोग सुन रहे होंगे। तो कहने का मतलब क्या हुआ, ये इनके कोई आसक्ति नहीं है। तो इस तरह के काम है। तो ये वेदांत दर्शन की मतलब क्या है, ये इससे क्या होगा, अगर कोई बच्चा हमारे दिए हुए लेक्चर का समझ गया तो क्या होगा, उसको कुछ कुछ ज्ञान होगा, मुझे खुशी होगी और ये मेरा लेक्चर सार्थक होगा। तो ज्ञान सा विद्या विद्या विमुक्ति मीन्स वह विद्या जो मुक्ति प्रदान करे। मुक्ति प्रदान का मतलब क्या हो, क्या होता है कि वह आपके वास्तविक स्वरूप को बताए, आप वो आपके वास्तविक जिम्मेदारी को बताए। मुक्ति का मतलब ये मत समझिए मोक्ष प्राप्त करना। हम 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 बात कर रहे हैं कि वर्तमान समय में इसकी उपयोगिता क्या है। तो वर्तमान समय में उपयोगिता उपयोगिता क्या है कि जिस दिन आप जान जाएंगे कि मेरा अस्तित्व किस लिए हुआ है, मेरा जन्म किस लिए हुआ है, आपको शायद नहीं मालूम होगा, कुछ बच्चे हाई स्कूल पास होते हैं, कभी कभी हाई स्कूल फेल हो जाते हैं, लेकिन जिस दिन जुनून पैदा हो जाती है कि मैं मेरा निर्माण किस लिए हुआ है, मैं मैं क्यों आया हूं, मेरा उद्देश्य क्या है, और मेरे दोस्तों जिस जुनून जुनून पैदा हो जाती है वही बच्चा आईएएस, आईपीएस, प्रोफेसर या साइंटिस्ट बन जाता है। मतलब ये मत सोचिए कि मुक्ति का मतलब कि मोक्ष प्राप्त करना। कोई शिक्षा अगर उसके वास्तविक स्वरूप को, उसके जुनून को खोल देता है, उसको बता देता है कि आप तुम्हारा पैदाइश, तुम्हारा जन्म किस लिए हुआ है, तो वो क्या होता है, एक आप कह सकते हो विश्व में वो अपना नाम कमा सकता है। या इसका कई उदाहरण आपको देखे होंगे, ठीक है, तो उदाहरण नहीं देना चाहते हैं। तो इसलिए शिक्षा के जो व्याख्या, जो वेदांत दर्शन दिया है, वो वर्तमान समय उसकी क्या उपयोगिता है। दूसरा, शिक्षा के उद्देश्य। शिक्षा का उद्देश्य के बारे में बहुत आप कह सकते हैं प्रासंगिक उद्देश्य वेदांत दर्शन दिया है, वो हमारे समाज, हमारे देश के लिए काफी उपयोगी है। पहला कि ये शिक्षा का उद्देश्य वो वह लोग उसका उद्देश्य लोकतांत्रिक पर आधारित है, क्योंकि देखिए लोकतंत्र का आधार क्या है, समानता, स्वतंत्रता। तो समानता स्वतंत्रता क्या है, ये हमारे लोकतंत्र का आधार स्तंभ है। और समानता स्वतंत्रता का जितना अधिक अध्ययन वेदांत दर्शन ने, शंकराचार्य ने दिया, उतना कोई दर्शन नहीं दिया। जैसे वो कहते हैं कि सारे बच्चे समान हैं, यदि हम समान हैं तो लड़ने की क्या आवश्यकता है? अगर हम इक्वल समान हैं तो कौन सा धर्म हमारे, कौन है, सब धर्म समान है, सब जात के समान है, तो कहां से कहां से नेपोटिज्म आएगा, कहां से कास्टिज्म आएगा? तो अगर सब बच्चे सोचें कि शिक्षा का मुख्य मुख्य उद्देश्य है अपने स्वरूप को पहचाना, तो क्यों कोई लड़ेगा?
तो शिक्षा का उद्देश्य ये जितना इसका व्यवहारिक और जितना आध्यात्मिक उद्देश्य वेदांत ने बताया, ये सारे हमारे भविष्य के निर्माण के लिए उपयोगी है। तो शिक्षा के उद्देश्य के दृष्टि से भी हमारा वेदांत दर्शन काफी उपयोगी है। अब देखिए पाठ्यचर्या, करिकुलम की बात हम करते हैं। करिकुलम ऐसा होना चाहिए। अब न्यू एजुकेशन पॉलिसी आई, उसमें करिकुलम का स्वरूप क्या होगा, तमाम चर्चाएं चलती हैं। आप जानते हैं कि पाठ्यक्रम का निर्माण करने के लिए कम से कम जो साइकोलॉजिकल बेस, सोशल बेस है और फिलोसफिकल बेस आल्सो, तो जो जो दार्शनिक आधार है, और मेरे अनुसार एक बात जान जाइए कि वेदांत दर्शन ने कहा कि जो पाठ्यक्रम बने, जो पाठ्यक्रम होना चाहिए बच्चों के अंदर ऐसा होना चाहिए कि वो अपने मुक्ति प्रदान करे या आध्यात्मिक तत्वों को पहचान सके। देखिए, हर आदमी चाहता है अपने व्यवहारिक जीवन को जीना, हर आदमी चाहता है आनंद, हर आदमी चाहता है सुख। लेकिन सुख, अगर सुख आप प्राप्त कर रहे हैं तो यह ध्यान दीजिए कि इस सुख के साथ किसी का हानि तो नहीं हो रहा है, किसी को कष्ट तो नहीं हो रहा है, किसी को दर्द तो नहीं हो रहा है। क्योंकि जब वो, वो आपका भाई है, वो आपका बहन है, वो आपका दोस्त है, क्यों? क्योंकि आप ब्रह्म के संतान हैं। जब इस प्रकार की शिक्षा वेदांत दर्शन दिया है तो हम पाठ्य, इसीलिए जो कहा कि पाठ्यक्रम में मैथ भी हो लेकिन धर्म भी हो। अब देखिए, धर्म का मतलब ये मत समझिए हम किसी स्पेशल धर्म के बाद, धर्म का देखिए, धर्म का और रिलीजन दोनों में अंतर है, हम डिस्कस नहीं करेंगे यहाँ डिटेल, लेकिन धर्म का मतलब है कि जो आपकी जिम्मेदारियां दी गई हैं उसका पालन किया जाए। शिक्षक का, शिक्षक का धर्म है, हम किसी धर्म का हो, हम हिंदू धर्म, मुस्लिम धर्म, सिख धर्म की बात नहीं कर रहे हैं, हम बात कर रहे हैं अपने धर्म की, अपने कर्तव्य की बात कर रहे हैं। तो जो हमारा धर्म है, तो धर्म की बातें हो, नीति की बातें हो, दर्शन की बातें हो, संगीत की बातें हो, तो व्यवहारिक जगत के विषय मैथ, साइंस होना चाहिए, लेकिन आध्यात्मिक जगत की बातें होना चाहिए। आध्यात्मिक जगत की होना चाहिए सब्जेक्ट, दर्शन, संस्कृति, सभ्यता, नीति शास्त्र होना चाहिए। अब देखिए, अब लॉजिक, अब, अब बताने आपको लॉजिक, तर्कशास्त्र लोग कहते हैं, तर्कशास्त्र का जो सबसे बड़ा बौद्ध का लॉजिक, न्याय का लॉजिक, जबकि आपको मालूम है न्याय दर्शन को बोलते हैं तर्क मीमांसा। आज जो हम कंप्यूटर चला रहे हैं ये न्याय दर्शन की देन है, ठीक है। तो ये बातें हम, तो इसलिए कहने का मतलब कि पाठ्यचर्या, पाठ्यचर्या या करिकुलम के निर्माण की दृष्टि से भी वेदांत दर्शन का Educational Implication है। अब आइए शिक्षण विधियां। मेरे दोस्तों, शिक्षण विधियां जो वेदांत दर्शन ने दे दिया और जो वेदांत दर्शन की जो शिक्षण विधियां हैं जो दे दिया, मुझे नहीं लग रहा है कि ऐसा कोई दर्शन दिया हो। आप सॉरी, अब जैसे मान लीजिए आज कोविड नाइन्टीन की वजह से साइकोलॉजिकल स्ट्रेस है, पचास तरह की समस्याएं हैं, चाहे मानसिक हो, शारीरिक हो, सामाजिक हो, व्यवहारिक हो। अब ये बताइए, और कहीं भी जाइए आजकल how to teach, how to learn, तो उसमें क्या सिखाया जाता है कि श्रवण करो, मनन करो, स्वाध्याय करो, चिंतन करो। ये सारी बात, सारी बातें वेदांत दर्शन शंकराचार्य ने बहुत पहले कह दिया, हम कौन सा नई बात कर रहे हैं। तो अगर इन बातों को माना जाए, मेरे अनुसार माना, माना जाए, तो ये, ये समझ जाइए कि ये तो पूरा, ये समझिए कि पूरे सिस्टम जो हमारी जो मॉडर्न सिस्टम है, ये पूरे वेदांत दर्शन की देन है। अब अभी बात करते हैं टेक्नोलॉजी के लर्निंग कैसे होनी चाहिए, कौन सा लर्निंग हो, कौन सा कोऑपरेटिव, ये सारी कोऑपरेटिव लर्निंग हो, ये लर्निंग हो, सारी बातें हैं। तो जो भी हमारी वर्तमान में जो शैक्षिक समस्याएं थी उसका समाधान वेदांत दर्शन की शिक्षण विधि ने दिया है। श्रवण करेंगे तो अच्छा वक्ता बनेंगे, मनन करेंगे अच्छा वक्ता करेंगे, स्वाध्याय करेंगे। आज स्व-, स्वाध्याय का मतलब क्या होता है? आज, आज चाहे हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी, चाहे हम विश्व गुरु की बात करते हैं, ये क्या है? आत्मनिर्भर बनो, सेल्फ डिपेंड, अपने आप निर्भर बनो मीन्स स्वाध्याय करो। और मुझे लग रहा है कि लॉकडाउन से स्वाध्याय का कंसेप्ट काफी हो गया जिसमें तो ये जो विद्याएं, प्रश्न करो, मेरा मानना है प्रश्न पूछना एक कला है। अगर जो बच्चा प्रश्न पूछता है, प्रश्न पूछना आप अगर अच्छा, तो प्रश्न पूछने के आधार पर हम बता सकते हैं कि आपकी मेंटल एबिलिटी क्या है, मेंटल आईक्यू क्या है। तो कैसे प्रश्न किया जाए, ये सारी बातें, प्रश्न करना या व्याख्या करना या श्रवण करना, ये सारी बातें ये हमारे मनोविज्ञान में भी इसका योगदान है। मन, वर्तमान जितने भी मनोविश्लेषण हैं, साइकोएनालिसिस हैं, कहीं ना कहीं इस विधियों से प्रभावित हैं। तो कहने का मतलब ये हुआ कि ये विधियां और जितने भी है, तो शिक्षा की विधियों के द्वारा भी वेदांत दर्शन का अद्भुत कह सकते हैं कि कंट्रीब्यूशन है। अब आज ही अनुशासन, आज हम बच्चों को, मुझे याद है बचपन में हमारे पेरेंट्स मारते थे और जितना मारते थे, अभी लोग कहते हैं कि नहीं पहले मार खा खा के हम परिपक्व हुए हैं। वेदांत दर्शन ने कहता है, देखिए अब थोड़ा सा हो सकता है कुछ हमारे दोस्त लोग हंसे आज, मेरी बातों से सहमत न हो कि हमारे जितने भी माता पिता मारते थे तो हम लोग परफेक्ट हो गए, आज बच्चों को हम मारते नहीं हैं तो परफेक्ट नहीं हो पा रहे हैं उनके अंदर। नहीं, हमारे माता पिता मुझे मारते थे क्योंकि माता पिता का स्थान गुरु के समान था, या गुरु से भी माता पिता का स्थान हम कहते हैं कि ईश्वर है।
जबकि जब हम ब्रह्म के संतान हैं, हमारे माता पिता ब्रह्म के संतान हैं, तो हम एज ए शिक्षक हम किसी विद्यार्थी को नहीं मार सकते। तो आत्म अनुशासन क्या हुआ? क्योंकि देखिए, जब हम ब्रह्म के संतान हैं तो जो क्वालिटी आप में होगी वो क्वालिटी हमारे में होगी। शिक्षक का कार्य क्या है कि जो उसके अंदर निहित ज्ञान है, जो उसके अंदर पोटेंशियल एनर्जी है, उसको हमको क्या करना है, बताना है कि तुम दसम, अरे तुम ही दसवां हो, मीन्स हु एम आई, मैं कौन हूं? भैया तुम ही ब्रह्मा हो। और जिस दिन विद्यार्थी को मालूम चलता है कि हम ब्रह्मास्मि, कहने का मतलब क्या हुआ, उसको ज्ञान हो गया। तो अनुशासन, इसीलिए शंकराचार्य वेदांत दर्शन आत्म अनुशासन को मानता है। देखिए ये बात सत्य है, चाहे डंडे से मारिए चाहे किसी से मारिए, जब तक आत्म अनुशासन नहीं होगा। आज देखिए पचास प्रॉब्लम हो रही है, सोशल प्रॉब्लम हो रही है, चाहे कोई भी प्रॉब्लम हो रही है, ये साइकोलॉजिकल डिसऑर्डर हो रहे हैं। मेरे दोस्तों, कोई पुलिस कुछ नहीं कर सकती जब तक कि आदमी, कोई बच्चा स्वयं अनुशासित हो। और स्वयं अनुशासित तभी हो पाएगा जब उसको धर्म संबंधित, मूल्य संबंधित, नैतिक संबंधित शिक्षाएं प्रदान की जाए। आज एक दोस्त दूसरे दोस्त की हत्या कर देता है, क्यों? क्योंकि उसके अंदर नैतिक शिक्षा का अभाव है। तो शंकराचार्य जो आत्म अनुशासन की बात करते हैं, जितने हम समझ जाएंगे कि जिस भाई का हम मर्डर करने जा रहे हैं, जिस बहन को हम परेशान करने जा रहे हैं, वो हम, हम लोग भाई बहन हैं, वो हमारे हमारे गुरु, हम एक दूसरे खानदान के हैं, ऐसा नहीं हो पाएगा। लेकिन यही इसी बात को शंकराचार्य ने बताया कि अनुशासन के लिए जरूरी नहीं है, ऐसा आप इन्वायरमेंट तैयार कीजिए, ऐसा इन्वायरमेंट तैयार कीजिए कि जो वो स्वयं अपने नियम के अनुसार पालन करने लगे, वो अपने आप को समझे। तो इसके लिए शिक्षक का रोल बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। अब उसके बाद अगर हम बात करें कि शिक्षार्थी के द्वारा, तो शिक्षार्थी का जो स्वरूप वेदांत दर्शन में बताया गया है उतना अन्य दर्शन में नहीं बताया गया है। इस प्रकार अगर हम इसको हम समराइज करने की कोशिश करें तो हम भारतीय दर्शन का वर्तमान समय में काफ़ी महत्वपूर्ण योगदान है, जो कि इन बिंदुओं पर मैं चर्चा कर चुका हूं। और ये विचारधारा ये अंतिम नहीं है, इसके अनुसार काफ़ी प्रभावित हुए, चाहे वो आपके विवेकानंद हो, चाहे गांधीनगर हो, चाहे शंकराचार्य हो, चाहे रामानुजाचार्य हो, और जो लोकतंत्र की पर उन्होंने प्रभाव डाला। इस, इस तरह हम ये लास्ट में कह सकते हैं कि जब तक, और एक बहुत अच्छी विशेषता जो हमने बताया था कि जब सभी एक ब्रह्मा में अवस्थित हैं, सभी हर ब्रह्मा के हम संतान हैं, या अर्थात सभी बालक एक समान हैं, अगर इस तरह की भावना अगर हमारे अंदर है तो हमारे विचार से जीवन का एक अंग बन जाए तो मुझे नहीं लग रहा है कि समाज में असमानता होगी, समाज में द्वेष होगा, समाज में लड़ाई होगी, समाज में होगी। लेकिन इस प्रकार हालांकि वेदांत दर्शन की आलोचना लोग बहुत करते हैं कि केवल आध्यात्मिक पर बल देता है, इसे बल देता है, वो ठीक है, इसके बावजूद भी यह आज हमें जिस वर्गहीन, धर्मनिरपेक्ष, समाजवादी और लोकतांत्रिक समाज की कल्पना करते हैं, यह वेदांत दर्शन ही है जो अभेद दृष्टि के द्वारा प्राप्त की जा सकती है। यह वेदांत दर्शन ही हमें शिक्षा को एक नया रूप दे रही है और दे चुकी है और देगी। और यदि हम वैदिक धर्म, यदि हम समानता, लोकतंत्र को स्थापित करना चाहते हैं तो वेदांत दर्शन का अत्यधिक अत्यधिक उपयोगिता है। और लास्ट में हम कह सकते हैं कि त्वमसि तुम ही ब्रह्मा, यह पढ़ाने के बाद यदि आपको ये मालूम चल गया, अगर आपके अंदर ये आ गया कि हम ब्रह्मास्मि, तो मेरा ये पढ़ाना सार्थक हुआ। तो इसी के साथ मैं अपना व्याख्यान को विराम देना चाहता हूँ और मैं तहे दिल से डॉक्टर सोमी सिंह को धन्यवाद देना चाहता हूँ कि जिन्होंने मुझे मौका दिया। और क्योंकि देखिए दिक्कत क्या होती है कि सामने पढ़ाना और फेस टू पढ़ा फेस टू फेस और ऑनलाइन पढ़ाना दोनों अंतर होता है, लेकिन मैंने कोशिश किया और इसके लिए बहुत बहुत साधुवाद। और मेरे जितने भी दोस्त हैं, जितने भी मेरे दोस्त देख रहे हैं, उनको भी धन्यवाद। अगर कुछ कमी है तो हमें कोशिश कीजिए, मुझे बताइए ताकि हमें अपने आप को इम्प्रूव करूं। तो और मुझे लग रहा है कि वेदांत दर्शन का जो शैक्षिक उपयोगिता है ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इसलिए चाहे इसका फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन है, तो मुझे लग रहा है कि अभी हमारे एक सिंह साहब ने बोला कि नॉट बीटिंग फैक्ट, ठीक है सर, वो ये मैं सहमत हूँ कि आज हम नहीं मार रहे हैं, हम उन बच्चों को पूरा सेपिंग दे रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं, लेकिन दिक्कत क्या है कि वो भी ज़रूरत नहीं है। यदि बच्चा समझ जाए कि हम लोग ब्रह्म के संतान हैं, हमारी आत्मा मेरी मम्मी की आत्मा दोनों समान है, सब लोग समान है, तो वो अपने आप को इम्प्रूव करेगा। तो आज मारने की आवश्यकता ही नहीं है, ठीक है। तो ये चीज़ें, थैंक यू सो मच. तो अगेन बहुत बहुत धन्यवाद डॉक्टर सोमू सिंह। और कोई भी अगर फीडबैक है तो कृपया मुझे दीजिए, मैं कोशिश करूंगा कि अगर नेक्स्ट चांस अगर मिलेगा तो मैं पढ़ाने पढ़ाने की कोशिश करूंगा। Thank you, thank you so much sir, thank you.